Good afternoon class. आज हम लोग Static GK के अंतर्गत हिस्ट्री को पढ़ने वाले हैं और हिस्ट्री को जो हम पढ़ेंगे तो आप लोगों को एक सीट भी दी गई है, इसके अकॉर्डिंग बहुत सारे फैक्ट आपके एग्जाम के लिए भी हेल्पफुल रहेंगे और साथ ही साथ में जो इनके कनेक्टिंग पॉइंट वाले हैं कि किस तरीके से हम कंसेप्चुअल क्लैरिटी के साथ में फैक्ट को भी याद रखें, क्योंकि हर चीज आप फैक्ट में याद रख नहीं पाएंगे तो कहीं ना कहीं कनेक्टिंग के लिए हमें ना कुछ ना कुछ जोड़ना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आप देखेंगे इसमें आपका लिखा है Indian history, Indian art and culture. Indian art and culture लिखा है, हो सकता है एक आध जगह पे स्पेलिंग का मिस्टेक हो, बाकी ठीक है। सबसे पहले आपका दिया गया है क्लासिकल डांस ऑफ इंडिया। देखा आपने क्लासिकल डांस ऑफ इंडिया। जब भी हम क्लासिकल डांस ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो पहले आपको यह पता होना चाहिए कि डांस जब हम कहते हैं नृत्य, तो इस नृत्य का सबसे पहले जो हमें उल्लेख मिलता है वो एक किताब है नाट्य शास्त्र, जो आपके एग्जाम में कई बार पूछी गई है कि नाट्य शास्त्र बुक किसके द्वारा लिखी गई, तो भरत मुनि के द्वारा। नाम सुना है? इसी डांस के फॉर्मेशन में कहा जाता है कि जब भी हम डांस कहते हैं तो डांस के दो एस्पेक्ट होते हैं, इसके दो पहलू होते हैं, टू एस्पेक्ट होते हैं डांस के। टू एस्पेक्ट का मतलब क्या है? दो पहलू इसके हैं। दो पहलू का मतलब है एक को हम कहते हैं तांडव और एक को हम कहते हैं लास्य। डांस के दो पहलू होते हैं, तांडव और लास्य। अक्सर आपने देखा होगा कि जब हम तांडव की बात करते हैं तो तांडव जो होता है वो शिव से शुरू हुआ। तांडव जो आपका होता है, ये ये फैन भी डिस्टर्ब कर रहा है, इसको भी बंद करो, ये वाला, ठीक है। हाँ, अब आवाज ठीक आ रही है। सबसे पहली बात हमने क्या कहा कि जब हम डांस पढ़ने जा रहे हैं, जो आपका क्लासिकल डांस है, तो आप पहले पता होना चाहिए कि क्लासिकल डांस और फोक डांस में अंतर क्या है। ये बताने के लिए हम आपको बता रहे हैं कि डांस की उत्पत्ति जो है सबसे पहले नाट्य शास्त्र जो किताब भरत मुनि के द्वारा लिखी गई उसमें इसका जिक्र किया गया है और कहा गया है कि डांस के दो एस्पेक्ट, दो पक्ष होते हैं, तांडव और लास्य। तांडव की शुरुआत मानी जाती है शिव से शुरू हुआ और लास्य की शुरुआत मानी जाती है पार्वती से शुरू हुआ। तांडव भी दो तरीके का होता है कि कई बार जब शिव हैप्पीनेस यानी खुशी में होते हैं, हैप्पीनेस के मूड में शिव जी खड़े हैं और उस समय जो डांस करते हैं उस डांस को हम कहते हैं नटराज। आपने नटराज की मूर्ति देखी होगी, जी ट्वेंटी में तो उसका बहुत बड़ा प्रचार भी किया गया था। नटराज जब भी हम कहते हैं तो नटराज शिव के डांस का वो तरीका है जो शिव जी खुशी में करते हैं। मान लीजिए कभी पार्वती जी कह रही होती कि बहुत दिन हो गए आपने डांस किया ही नहीं, तो शिव जी ने खुशी में डांस कर दिया तो नटराज कहलाए। और जब भी नटराज का डांस होता है तो नटराज यानी क्रिएशन यानी सृष्टि का प्रतीक है।
और जब शिव जी कभी गुस्से में होते हैं, क्रोध में होते हैं, एंगर वाला भाव उनका होता है क्रोध में, उस समय जो डांस करते हैं उसको कहा जाता है रुद्र। और रुद्र जो होता है वो डिस्ट्रक्शन यानी विनाश का प्रतीक माना जाता है। और जो पार्वती के द्वारा लास्य किया जाता है, लास्य जो होता है वो श्रृंगार का प्रतीक माना जाता है। जैसे आप, अक्सर आपने कोई भी डांस देखा होगा, हर व्यक्ति का कोई ना कोई एक फेवरेट डांस होता है, वही सबसे अच्छा लगता है। बार बार रिवाइंड करके हम देखते हैं। क्यों देखते हैं? जिस डांस को बार बार आपको देखने का मन करता है वही आपका लास्य है। लास्य वो है जो आपको बार बार अट्रैक्ट करता है। तो श्रृंगार वाला डांस ज्यादातर क्या होता है, अट्रैक्ट करता है, तो लास्य माना जाता है। अब जब ये दो तरीके के डांस हैं और कहा जाता है कि हर व्यक्ति के जीवन में डांस होता है, जिसके अंदर का डांस ज्यादा हावी हो जाता है तो वो स्टेज डांसर बन जाता है, जिसके अंदर का डांस कम हावी होता है तो अपना रूम का दरवाजा बंद करके डांस कर लेता है, लेकिन डांस जरूर कर लेता है, ठीक है, या अकेले में कर ले। हाँ। अब यहां पर क्या होता है, डांस हम दो तरीके से देखते हैं। ये तो हो गया डांस के दो पहलू। दूसरा जो होता है डांस, बेसिकली डांस के दो टाइप्स हैं। एक होता है क्लासिकल डांस यानी कि शास्त्रीय नृत्य, और दूसरा आपका होता है फोक डांस यानी कि लोक नृत्य। दोनों में डिफरेंस ये है कि जब भी हम शास्त्रीय नृत्य कहते हैं तो शास्त्रीय नृत्य के जो नियम होते हैं, जो रूल्स रेगुलेशन होते हैं, वो फिक्स होते हैं। जैसे कोई कहे कि भरतनाट्यम का डांस कोई आज कर रहा है, आज के 50 साल पहले किया हो या 50 साल बाद करेगा, उसके करने के जो भी स्टेप होंगे वो फिक्स होंगे। शास्त्रीय डांस में जो रूल्स होते हैं वो एकदम फिक्स होते हैं और ये और इनका जिक्र हमें वेद शास्त्रों में भी मिलता है, इसीलिए इनको हम कहते हैं क्लासिकल डांस। यदि आप कालिदास की मेघदूतम को पढ़ेंगे तो भी उसमें हमें पता चलता है कि उज्जैन के मंदिरों में देवदासियों के द्वारा डांस किया जा रहा था, या कर्नाटका के या तमिलनाडु के मंदिरों में भरतनाट्यम का जिक्र आता है, बहुत पहले से चला रहा। या भगवान विष्णु के द्वारा एक मनमोहिनी डांस किया जाता है जिसको मोहिनी अट्टम कहते हैं। तो यानी बहुत से डांस की कथाएं हमें वेद शास्त्रों में भी मिलती हैं, तो इस वजह से इसको हम कहते हैं क्लासिकल डांस। यानी क्लासिकल डांस वो डांस है जो पुराना हो और नियमों से बंधा हुआ हो, उसे कहते हैं क्लासिकल डांस। लोक नृत्य या फोक डांस उसको हम कहते हैं जो किसी क्षेत्र विशेष में प्रचलित हो, <coughs> यानी ऐसा कोई डांस जिसके करने को कोई निश्चित नियम ना हो, जैसी आपकी मर्जी हो वैसा करे, वो कहलाता है फोक डांस या लोक नृत्य। और इसीलिए आप देखेंगे कि अलग-अलग अवसर पर अलग-अलग तरीके के डांस मिलते हैं। अब बैसाखी के त्योहार पर भांगड़ा डांस कर रहे हैं पंजाबी लोग, जैसे मन हो वैसे कर ले। या शादी विवाह में यूपी वगैरह में देखो, बारात जब जा रही होती है तो नागिन डांस होने लगता है, एक आदमी जमीन में लौट जाता है <laughs> ठीक है, और दूसरा अपने हाथ में रुमाल निकाल करके बीन बजा देता है। तो <laughs> इसका मतलब क्या है, एक क्षेत्र विशेष का डांस है। ऐसे बिहार में चले जाओगे तो वहां पे लड़कों को लड़कियों के कपड़े पहना के डांस कराया जाता है।
लौंडा नाच उसको बोलते हैं। ये बिहार का प्रचलित डांस है, ठीक है, कि जहां पे लड़कियों को, मतलब लड़कों को लड़कियों के कपड़े पहना करके डांस करा दिया जाए, और ये बहुत पॉपुलर है बिहार में, शादी विवाह के अवसरों पर तमाम जगहों पर ऐसे होता है। तो किसी क्षेत्र विशेष में प्रचलित है, या आपने एक नाम सुना होगा पंडवानी डांस, जो छत्तीसगढ़ में चलता है। तो लोक नृत्य किसी क्षेत्र विशेष में प्रचलित होता है और शास्त्रीय नृत्य के करने के निश्चित नियम होते हैं और ये बहुत पुराने हैं, इसलिए इनको हम शास्त्रीय कहते हैं। दोनों का अंतर स्पष्ट है। अब यहां पर टोटल देखा जाए तो भारत में शास्त्रीय नृत्य कितने हैं? आठ है। शास्त्रीय नृत्य आठ है और नृत्य से जुड़ी हुई जो किताब का नाम हमें बताया था वो क्या था? नाट्यशास्त्र, भरत मुनि की है। अब आपकी सीट में जो दिया गया है सबसे पहले भरतनाट्यम, तो भरतनाट्यम के बारे में सबसे पहले यह आता है कि यह किस राज्य में है? तमिलनाडु में है। भरतनाट्यम की खास बात क्या है कि यह सबसे पुराना शास्त्रीय नृत्य है। शास्त्रीय नृत्य में बहुत सारे शास्त्रीय नृत्य हैं, सबसे पुराना कौन सा है? भरतनाट्यम है। तो आप यहीं पे लिख लो कि यह डांस का सबसे प्राचीन रूप है। जगह है तो ठीक है, नहीं तो अपनी कॉपी में ऐड कर लेना। यह शास्त्रीय नृत्य का भी सबसे पुराना है। अब इसमें दिखा गया है कि प्रसिद्ध व्यक्तित्व इसके कौन है। तो सबसे पहले आपको बता दें, दो नाम पहले लिख लो, रुक्मिणी देवी अरुंडेल, रुक्मिणी देवी अरुंडेल और पद्मा सुब्रमण्यम, ये दो नाम लिख लो। रुक्मिणी देवी अरुंडेल, रुक्मिणी देवी अरुंडेल, रुक्मिणी देवी अरुंडेल और दूसरा है पद्मा सुब्रमण्यम, पद्मा सुब्रमण्यम और दूसरा है रुक्मिणी देवी अरुंडेल। जब भी हम इन दोनों का नाम लेते हैं तो खासतौर से इनकी यदि हम बात करें तो इनके बारे में कहा जाता है रुक्मिणी देवी अरुंडेल और पद्मा सुब्रमण्यम। देखिए, कहा जाता है कि जो भरतनाट्यम है, पहले लोग इसको समाज में बहुत अच्छी नजर से नहीं देखते थे। क्यों? क्योंकि ये मंदिरों में देवदासियों के द्वारा किया जाने वाला डांस है। देवदासी कौन होते हैं? देवदासी हम उसको कहते हैं कि प्राचीन काल में साउथ इंडिया के मंदिरों में बहुत सी लड़कियों का विवाह मंदिर की मूर्तियों के साथ में कर दिया जाता था, और जब किसी लड़की का विवाह मंदिर की मूर्ति के साथ में कर दिया जाता था तो दोबारा उस लड़की को अपने घर में जाने की परमिशन नहीं होती थी। उसका पति उस मंदिर की मूर्ति है, इसीलिए वो अपना पूरा जीवन उसी मंदिर को समर्पित कर देती थी। इन्हीं को हम कहते थे देवदासी, यानी देवताओं की दासी। जैसे किसी इलाके में लंबे समय तक बरसात नहीं हुई और सारे लोग पहुंच गए मंदिर के पुजारी के पास और कहने लगे कि क्या बात है, इस इलाके में बरसात क्यों नहीं हो रही? तो मंदिर का पुजारी बोला कि लग रहा है कि देवताओं की शादी नहीं हुई बहुत दिनों से, इसलिए देवता नाराज हो गए, इसलिए बरसात नहीं हो रही। मतलब इस तरीके के छोटे मोटे धार्मिक प्रतीकों का इस्तेमाल करके शादियां करवा दी जाती थी। और इसका मतलब यह है कि देवदासी भी कहीं ना कहीं से एक प्रकार से एक्सप्लॉयटेशन का एक तरीका था। तो ये प्रथा थी। आज आजादी के बाद में इस पर रोक लगा दी गई और हमारे संविधान के आर्टिकल 23 में भी देवदासी प्रथा पर रोक लगाई गई है। तो शुरुआत में यह नृत्य देवदासियों के द्वारा किया जाता था, इसीलिए सामाजिक स्तर पर इसको अच्छा नहीं माना जाता था। लेकिन आगे चल करके 20वीं शताब्दी में रुक्मिणी देवी अरुंडेल ने इसे को लोकप्रियता दिलाई और देश विदेश में जाकर के इस नृत्य का परफॉर्मेंस दिया और जिसकी वजह से ये काफी पॉपुलर हो गया। तो ये आपका हो गया भरतनाट्यम। दूसरा आपका क्या है? कथक। कथक कहां का है? यूपी का है। और कथक से जुड़े हुए कौन कौन से व्यक्ति हैं? एक है बिरजू महाराज और एक है लच्छू महाराज। बिरजू महाराज और लच्छू महाराज ये कथक से जुड़े हुए नाम हैं। अब दूसरी बात क्या आती है कि जो कथक की लोकप्रियता है वो यूपी में कब आई? कथक की लोकप्रियता यूपी में कब आई? तो इसके पीछे कहा जाता है कि जो लखनऊ के अंतिम नवाब थे वाजिद अली शाह, नाम सुना है? आज भी लखनऊ नवाबों के किस्से होते हैं। लखनऊ के नवाबों के बारे में कहा जाता है कि जब अंग्रेजों ने उन पर अटैक किया तो सारे लोग भाग गए, लेकिन नवाब साहब नहीं भागे। और जब अंग्रेजों ने उनसे पूछा कि तुम क्यों नहीं भागे, तो उन्होंने कहा हमें किसी ने जूते नहीं पहनाए, वरना हम भी भाग गए होते। जूता पहनाएंगे नहीं तब तक भागेंगे नहीं। ये दो बिस्तर पर लेटे हैं और उनको करवट लेना है तो भी अपने वो नौकरों की ओर इशारा कर रहे हैं कि हमें लेफ्ट की ओर या राइट की ओर करवट दिलवा दो। और आज भी उन्हीं नवाबों का असर है कि जिनके घरों के बच्चे देर तक सोते रहते हैं तो घर वाले कहते हैं कि देखो नवाब साहब अभी भी सो रहे हैं, यानी कोई काम धाम ना करने वाले, ऐसे नवाब कहे जाते थे। तो ये नवाब साहब क्या करते थे कि सुबह सुबह का वक्त होता था, सुबह सुबह के वक्त के बाद में अपना पतंगबाजी कर रहे हैं, घोड़ा गाड़ी दौड़ा रहे हैं, उसके बाद में दोपहर में बारह बजे मुजरा डांस शुरू करवा दिया। मुजरा जो डांस का एक स्टाइल है वो नवाबी देन है। आपने एक नाम सुना होगा उमराव जान का नाम, जिनके नाम पर कई बॉलीवुड में फिल्में भी बनी हैं। जबकि रियलिटी में कहा जाता है कि वो फैजाबाद की डांसर थी और वाजिद अली शाह के समय में लखनऊ में आई थी और वाजिद अली शाह उनका डांस देख करके बोले कि अब तुम यहीं पे रुक जाओ, हम तुम्हारे लिए महल बनवा देते हैं। और आज भी लखनऊ में गोमती नदी के किनारे दिलकुशा गार्डन नाम की एक हवेली जैसी बनी है, वो उमराव जान के लिए ही बनाई गई थी। और यहाँ के नवाब साहब क्या करते थे कि पहले कथक जब होता था तो कथक का संबंध कथा कथा से है, कथा सुनाते सुनाते डांस किया जाता था। लेकिन आगे चल करके वाजिद अली शाह ने क्या किया, इसी कथक डांस के साथ में ठुमरी गीतों को जोड़ दिया। ठुमरी गीत का मतलब होता है कि ऐसे गीत जो अप्स एंड डाउन स्टाइल में कभी तेज तेज बजने लगता है, कभी मतलब धीरे धीरे गाया जाता है। जैसे आपने गीत सुना होगा, छाप तिलक सब छीनी, हमरी अटरिया पे आजा रे संवरिया, इस तरीके के जो सॉन्ग है ये ठुमरी गीत कहलाते हैं और ये ठुमरी गीत कथक के साथ गाए जाते हैं। तो लिख लो, कथक के साथ ठुमरी गीत गाए जाते हैं।
आइए और लिख लो, Nawab of Lucknow Wajid Ali Shah composed composed many composed many thumri song, composed many thumri song. Awadh के नवाब वाजिद अली शाह ने कई ठुमरी गीतों की रचना की। Nawab of Awadh Wajid Ali Shah composed many thumri song with the nick name Akhtar Piya. Awadh के नवाब वाजिद अली शाह ने कई ठुमरी गीतों की रचना अख्तर पिया के उपनाम से की, अख्तर पिया के नाम से की। निक नेम समझ रहे हैं, उपनाम जो होता है। अवध के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह ने कई ठुमरी गीतों की रचना अख्तर पिया के नाम से की। Nawab of Awadh composed many thumri song with the nick name of Akhtar Piya. जैसे आपने एक नाम सुना होगा बहादुर शाह जफर, तो बहादुर शाह जफर जो थे वो बहादुर शाह सेकंड थे, लेकिन उनको जफर कहा जाता था, तो जफर के नाम से वो शेरो शायरी लिखा करते थे। तो ऐसे ही इनको अख्तर पिया के नाम से जाना जाता था। जैसे एक व्यक्ति थे विश्वास कुमार, निकनेम क्या बना लिया, कुमार विश्वास, आगे पीछे उल्टा कर लिया, तो इस तरीके से नाम बना लेते हैं। जोश मलिहाबादी, तमाम लोग अपने नाम के आगे इस तरीके लगा लेते हैं, तो वो निकनेम के तौर पर प्रचलित हो जाते हैं। तो कथक डांस के बारे में बात करें तो कथक के लिए कह सकते हो कि वाजिद अली शाह के समय में ज्यादा प्रचलन हुआ था। तीसरा आपका नाम क्या है, कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी कहां का है, आंध्र प्रदेश का। <clears throat> कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है। <clears throat> माना जाता है कि आंध्र प्रदेश में गांव हुआ करता था कुचेलपुरम। आंध्र प्रदेश के कुचेलपुरम से इसकी शुरुआत हुई थी, इसी कुचेलपुरम से इसका नाम बना कुचिपुड़ी। और इसके जो कलाकार हैं उनका नाम है गुरु वेम्पाती। गुरु वेम्पाती, गुरु वेम्पाती चिन्ना सत्यम, ये पूरा एक ही नाम है, सत्यम, वी चिन्ना सत्यम, वी चन्ना सत्यम, गुरु वेम्पाती चिन्ना सत्यम। और दूसरा नाम है Radha Reddy, Raja and Raja, Raja and Radha Reddy, इन दोनों की युगल जोड़ी है, राजा और राधा रेड्डी।
अगला नाम है Odissi dance. Odissi dance, Odissi dance कहाँ का है? उड़ीसा का है। ओडिसी डांस की एक खास बात है, जैसे क्वेश्चन ये आ जाए कि ओडिसी डांस के इंस्क्रिप्शनल एविडेंस, अभिलेखीय साक्ष्य कहां से प्राप्त होते हैं? इंस्क्रिप्शनल एविडेंस का मतलब समझ रहे हैं कि जहां पे किसी पत्थर पर उस डांस के बारे में कुछ लिखा हुआ हो। यदि आप जगन्नाथ मंदिर में जाएंगे तो जगन्नाथ मंदिर के जो बरामदे वगैरह हैं वहां पे पत्थरों पर इनके हमें साक्ष्य एविडेंस मिलते हैं। तो आप ऐसे लिख लो, ओडिसी के साक्ष्य जगन्नाथ मंदिर की दीवारों से प्राप्त की, ओडिसी के साक्ष्य जगन्नाथ मंदिर से प्राप्त होते हैं। Evidence of Odissi found from Jagannath temple inscription. Jagannath मंदिर के, के अभिलेखों से ओडिसी के साक्ष्य मिलते हैं। ठीक है, इसका मतलब क्या होगा कि जब वहां पर रथ यात्रा निकलती होगी या वहां पर नब कलेबर का त्योहार होता होगा। नब कलेबर का नाम सुना है? नब कलेबर का नाम नहीं पता? देखिए पहले तो आप ये जानो, जगन्नाथ टेम्पल के जो स्टैचू हैं, ये देखो, जगन्नाथ मंदिर में तीन प्रकार के स्टैचू होते हैं जिनको हम कृष्ण, बलराम और सुभद्रा कहते हैं। कृष्ण, बलराम, सुभद्रा कहते हैं। और इन मूर्तियों की खास बात क्या है कि इनके हाथ नहीं है, ये लकड़ी की मूर्तियां हैं। शायद भारत के मंदिरों में जितने भी मंदिर हैं हर जगह पे पत्थर की मूर्तियां होती हैं, लेकिन यहाँ पे लकड़ी की मूर्तियां हैं। और इन लकड़ी की मूर्तियों के में कृष्ण, बलराम और सुभद्रा, सुभद्रा इनकी बहन का नाम था, इन्हीं तीनों मूर्तियों को रख करके रथ यात्रा का आयोजन किया जाता है। कहा जाता है कि चूंकि लकड़ी की एक लाइफ होती है, एक समय के बाद में लकड़ी खराब होने लगती है, तो हर 12 साल के बाद में नई मूर्तियां लकड़ी की बनाई जाती हैं। और जो ये पुरानी मूर्तियां हैं, इन पुरानी मूर्तियों के अंदर एक प्रकार का विशेष प्रकार का एक लिक्विड पदार्थ है और उस लिक्विड पदार्थ को पुरानी मूर्तियों से निकाल करके नई मूर्तियों में भर दिया जाता है, यानी एक प्रकार से प्राण प्रतिष्ठा की जाती है। और जब यह काम किया जाता है तो ये रात के अंधेरे में किया जाता है। कहा जाता है कि उस दिन उस मंदिर के पास में इतनी सिक्योरिटी होती है कि एक पुलिस का पहरा है, मिलिट्री का पहरा है, और रात के अंधेरे में जो पुजारी होते हैं वो अपनी आंखों में पट्टी बांध कर जाते हैं और पुरानी मूर्ति का जो लिक्विड है वो नई मूर्ति में भर दिया जाता है। उसी को हम कहते हैं नब कलेबर, यानी नई मूर्तियों की स्थापना। इसका आयोजन यहीं पर किया जाता है और ये उड़ीसा के लिए बहुत ही भव्य कार्यक्रम माना जाता है। हर 12 साल पर इसका आयोजन किया जाता है। और बाकी रथ यात्रा तो यहाँ की विश्व प्रसिद्ध है ही। रथ यात्रा में तो इतने लोग जाते हैं कि यहाँ पे करोड़ों की संख्या में लोग पहुंच जाते हैं। ठीक है, लिखो। हम्म, उड़ीसा, ओडिसी में डांस में लिखा आपने, पहला नाम लिखो डॉक्टर अरुणा मोहंती, अरुणा मोहंती, डॉक्टर अरुणा मोहंती, अरुणा मोहंती। और दूसरा नाम है केलूचरण महापात्रा, केलूचरण, केलूचरण महापात्रा, ये आपके ओडिसी के कलाकार हैं। अगला नाम क्या है आपका? कथकली। अगला नाम है आपका क्या? कथकली। कथकली कहाँ का है? केरला का है। कथकली की खास बात क्या है कि कथकली में जो भी कलाकार होते हैं, कलाकार बहुत ज्यादा डार्क मेकअप करते हैं, बहुत ज्यादा डार्क मेकअप कहते हैं। हरे काले रंग का बहुत ज्यादा मिश्रण का यूज उसमें किया जाता है, और हरे काले रंग का जब मिश्रण किया जाता है तो इसके बाद में कहा जाता है कि इसमें दो तरीके के करेक्टर होते हैं। दो तरीके के करेक्टर मतलब है एक अच्छाई और एक बुराई की आपस में लड़ाई दिखाई जाती है। इस डांस के दौरान में इस तरीके का डांस का मतलब जो है परफॉर्मेंस किया जाता है कि अच्छाई और बुराई के बीच में लड़ाई चल रही, और इस लड़ाई में अच्छाई की जीत दिखाई जाती है। तो आप यहां पे लिखे कथकली में इसके कलाकार में कलामंडलम गोपी, कलामंडलम गोपी, कलामंडलम गोपी, कलामंडलम गोपी। दूसरा नाम है कलामंडलम कृष्ण प्रसाद। इसका मतलब यह है कि जो इसके कलाकार होते हैं उनको कलामंडलम कहा जाता है, कलामंडलम कृष्ण प्रसाद, कलामंडलम कृष्ण प्रसाद। और तीसरा नाम है रामाकुट्टी नायर। आइए, रामाकुट्टी नायर, रामाकुट्टी नायर जो है वो आपके इसमें आते हैं। तो ये आपके तीन जो है ये कलाकार तीनों हैं, आपको ज्यादा नाम नहीं है तो ये आप नाम याद रखिए, ये वाला नाम याद रखिए, रामाकुट्टी नायर और कलामंडलम, ये दोनों आपके कथकली से हैं। और दूसरी बात यह है कि इसमें जो फाइट होती है, अच्छाई और बुराई के जो बीच का संघर्ष दिखाया जाता है वो हमें इसी कथकली डांस में होता है। और दूसरी बात यह है कि इसमें मुखौटे का बहुत ज्यादा यूज किया जाता है और इसके कलाकारों का मेकअप भी बहुत ज्यादा डार्क होता है, ठीक है। और हाँ, एक चीज ओडिसी डांस में छूट गई है, ओडिसी डांस के बारे में एक चीज और जोड़ लो, त्रिभंग, एक शब्द होता है त्रिभंग, त्राई बेंट पोज, ट्राई ट्राई बेंट पोज को हम कहते हैं त्रिभंग। आप इतना लिख लो, tribhanga posture related to Odissi, tribent pose related to Odissi. Odissi dance में या त्रिभंग ओडिसी डांस से जुड़ा हुआ है, त्रिभंग ओडिसी डांस से जुड़ा हुआ है, त्रिभंग ओडिसी डांस से जुड़ा हुआ है। क्या मतलब इसका है? जब भी कोई डांस करने के लिए कलाकार जाता है, मंच पर परफॉर्मेंस करने जाता है, तो जब वो अपनी पोजीशन लेता है तो अपनी पोजीशन के दौरान में अपनी बॉडी को इस तरीके से मोड़ता है कि गर्दन के पास, कमर के पास, ठीक है, और पैरों के यानी घुटनों के पास, तीन जगह पर अपनी बॉडी को एस आकार में मोड़ देता है। यानी डांस करने की जो पोजीशन है उसी को बोलते हैं त्रिभंग। जैसे आपको याद होगा कि अभी यदि आपने पढ़ा होगा इंडस वैली सिविलाइजेशन में एक कांसे की मूर्ति मिली थी, bronze image of a dancer, और वो डांस की मुद्रा में खड़ी थी। वो जो डांस की मुद्रा में खड़ी है उसी पोज को हम कहते हैं ट्राइबेंट पोज। ये आपका इसी ओडिसी से लिया गया। अगला नाम क्या है? सत्तिया डांस। सत्रिया, असम। सतिया कहां पे? असम में है। और इसके जो कलाकार हैं, पर्सनैलिटी, उनका नाम है श्री शंकर देव। श्री शंकर देव, श्री शंकर देव। दूसरा नाम है गहन चंद्रा गोस्वामी, गहन चंद्रा गोस्वामी। और तीसरा नाम है प्रदीप चलिहा, प्रदीप चलिहा। प्रदीप चलिहा जो है वो आपके सत्तिया डांस से जुड़े हुए हैं। एक किताब आपने सुनी होगी गीत गोविंद, कौन इसके लेखक हैं? जयदेव। जयदेव किसके दरबार के दरबारी कवि थे? लक्ष्मण सेन के। और उन्हीं लक्ष्मण सेन के समय में बख्तियार खिलजी ने बंगाल पे अटैक किया था। हम कहने की कोशिश ये कहना चाह रहे हैं कि जो बारहवीं शताब्दी में गीत गोविंद किताब लिखी गई और उसके लेखक थे जयदेव। जयदेव ने जो बहुत सारे गीत अपनी इस किताब में लिखे हैं, इन्हीं गीतों को सत्तिया डांस में गाया जाता है। इसके अलावा जो शंकरदेव का हमने नाम लिया है, शंकरदेव के द्वारा लिखे गए कई बोर गीत भी इसमें गाए जाते हैं। तो आप इतना अलग से लिख लो, सत्तिया डांस के दौरान बोर गीत गाए जाते हैं, बोर गीत गाए जाते हैं, बोर गीत sung during the Sattiya dance. Sattiya dance के दौरान बोर गीत गाए जाते हैं। फिर लिख लो, बोर गीतों की रचना शंकर देव के द्वारा की गई। बोर गीत कंपोज्ड बाई संत शंकर देव।
सत्तिया डांस के दौरान बोर गीत गाए जाते हैं। इनकी रचना शंकर देव के द्वारा की गई। आप लोगों में जगह नहीं बच रही तो कॉपी का कोई पन्ना लेकर के उसमें भी लिख सकते हैं, ठीक है, जरूरी नहीं कि सारी चीजें उसी में आ जाएं। अगला नाम क्या है? मणिपुरी। मणिपुरी कहाँ का है? मणिपुर का है। इसके कलाकार हैं गुरु बिपिन सिंह। इसके कलाकार हैं गुरु बिपिन सिंह, गुरु बिपिन सिंह। और दूसरा नाम है एलम इंदिरा देवी। एलम इंदिरा देवी, यहां पे ई से स्पेलिंग है, एलम इंदिरा देवी, एलम इंदिरा देवी। ये आपके मणिपुरी के हो गए। और लास्ट में आपका क्या है? मोहिनीअट्टम। मोहिनीअट्टम कहां का है? केरल। लिखो, stories of Samudra Manthan and Bhasmasur related to Mohiniyattam. समुद्र मंथन की कथा तथा भस्मासुर की कथा मोहिनीअट्टम से संबंधित है। समुद्र मंथन की कथा और भस्मासुर की कथा मोहिनीअट्टम से संबंधित है। जैसा कि आपने सुना होगा भस्मासुर की कथा में कि भस्मासुर की कथा में भस्मासुर ने तपस्या की शिव जी की, और शिव जी से कहा कि हमें वरदान दो कि जिसके सर पर हम हाथ रखें वो व्यक्ति भस्म हो जाए यानी जल जाए। तो शिव जी ने कहा ठीक है। तब तक उसने देखा कि जहां पे शिव जी खड़े थे तब तक पीछे वहां पर पार्वती की एंट्री हुई, और भस्मासुर ने जब पार्वती को देखा तो उसके मन में आया कि क्यों ना शिव जी को भस्म कर दें और पार्वती जी को लेकर के हम रफू चक्कर हो जाए। ये उसके मन में प्लान आया। तो उसने शिव जी से कहा कि जो वरदान आपने दिया है इस वरदान की सटीकता कितनी है, पहले देख तो लें। और यह देखने के लिए शिव जी की ओर भागा कि लाइए हम हाथ रखकर देखें। अब शिव जी उससे बचकर भागे कि नहीं ये प्रयोग करने का समय नहीं है। उसने कहा नहीं प्रयोग की शुरुआत तो हम गुरु जी पे ही करेंगे। <laughs> अब शिव जी आगे आगे भागते जा रहे हैं और वो पीछे पीछे इनको पीछा करता जा रहा। पीछा करते करते अब शिव जी मन ही मन में विष्णु जी को याद कर रहे हैं कि विष्णु जी हमें आकर के बचाओ। विष्णु जी उधर से क्या कह रहे हैं कि कम से कम वरदान देते समय तो देख लिया करो कि वरदान किसको देना है किसको नहीं देना है। तो उन्होंने कहा होगा मजाक करने का समय नहीं है, हमें बचाओ आके। <laughs> तो फिर कहते हैं कि बाद में जो है विष्णु जी ने एक मन मोहिनी का रूप धारण किया, मन को मोहने वाली स्त्री, मन मोहिनी का रूप धारण किया। और इधर आगे आगे शिव जी भाग रहे थे, पीछे पीछे भस्मासुर पीछा कर रहा था, बीच में आ गई मनमोहिनी। अब इसने क्या किया कि शिव जी का पीछा छोड़ दिया, मनमोहिनी के पीछे लग गया।
<laughs> और मनमोहिनी के पास में जाकर बोला, will you marry me? <laughs> तो मनमोहिनी को भी लगता है, उन्हें लगता है कि देखो शादी करने में हमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हम चाहते हैं कि जो हमारा पति हो हमारे जैसा ही बेहतरीन डांसर हो। तो उसने कहा वैसे तो हमें डांस करना नहीं आता है, लेकिन हम तुम्हारे प्रेम में डांस करना भी सीख लेंगे, लेकिन सिखाएगा कौन? तो मोहिनी ने कहा हम सिखाएंगे। फिर उनकी डांस की प्रैक्टिस शुरू हुई और डांस की प्रैक्टिस में बहुत सारे स्टेप करते हुए उसी का हाथ उसी के सर पर रखवा दिया और वो भस्म हो गया। तो जब भी ये डांस होता है तो बैकग्राउंड में ऐसी स्टोरी चलती रहती है। यह है भस्मासुर की कथा। और ऐसे ही समुद्र मंथन की कथा में क्या है, आपका एक कुछ बार क्वेश्चन पूछा गया था कि समुद्र मंथन की कथा में रस्सी का प्रयोग किस नाग के लिए किया गया था, तो उसमें ऑप्शन में कई ना, नाम थे, कालिया नाग, वासुकी नाग, न, तो यहां पे वासुकी नाग। तो कहते हैं कि एक बार क्या हुआ कि देवताओं और राक्षसों के जो भी साइंटिस्ट रहे होंगे उन्होंने ये खोज की कि यदि समुद्र का मंथन किया जाए तो उसमें बहुत सारे रत्न निकलेंगे। तो अब अकेले ना तो देवता लोग मंथन कर सकते थे और ना ही राक्षस कर सकते थे, ना देवता कर सकते थे। तो दोनों के बीच में यह डिसाइड हुआ कि हम लोग मिलकर के करेंगे, और मिलकर करने के लिए समुद्र के अंदर जो मथानी जिसकी बननी थी उस मथानी का नाम था मंदराचल पर्वत। आप लोग कभी उज्जैन में जाएंगे तो उज्जैन में कॉरिडोर भी जो बनाया गया है तो वहां पे एक समुद्र मंथन का चित्र बनाया गया है। तो मंदराचल पर्वत को बनाया गया मथानी, और इस मंदराचल पर्वत के चारों तरफ रस्सी के तौर पर जो लटकाए गए वो थे वासुकी नाग। और समुद्र का मंथन होने लगा, और समुद्र के मंथन से शुरुआत में कई सारे रत्न निकले। ऐरावत हाथी इंद्र के पास चला गया, लक्ष्मी जी निकली तो उनको विष्णु जी के पास भेज दिया गया, कामधेनु गाय निकली, इस तरीके से जहर निकला तो शिव जी को दे दिया गया। तभी तो शिव जी ने उस जहर को पिया था, और बाद में उस जहर को ना तो शरीर के नीचे ले गए ना गले से बाहर निकाला, वो गले में उनके पड़ा रह गया, तो इसीलिए उनका नाम हो गया नीलकंठ। और लास्ट में जब अमृत निकला तो अमृत को लेकर के दोनों के बीच में छीना झपटी शुरू हो गई, और छीना झपटी के दौरान में उसी मटके से चार जगह पर चार बूंदें गिर गईं। वही चार बूंदें चार पवित्र जगह पर मानी जाती हैं। वो चार बूंदें कहां पे गिरी? हरिद्वार में, प्रयाग में, उज्जैन में और नासिक में। यहीं पर होता है कुंभ मेला, और कुंभ मेला का जो लोगो होता है वही मटका होता है। जब दोनों के बीच में झगड़े शुरू हो गए थे तो फिर दोनों के ओर के जो डिप्लोमेट्स रहे होंगे वो आए होंगे, बोले होंगे ऐसी झगड़ा करने की क्या नौबत है, जब इतनी महत्वपूर्ण चीज निकली है तो कुछ गीत संगीत तो हो ही जाए, उसके बाद में पिया जाएगा, जल्दी काहे की है। और फिर उसके बाद में एक डांसर बुलाया गया, वो डांसर थी मनमोहिनी डांसर। और मनमोहिनी का जब डांस होने लगा तो जो राक्षस लोग थे डांस देखने में इन्वॉल्व हो गए, और मोहिनी ने लगातार एक के बाद एक आइटम सॉन्ग गा दिए।
<laughs> और उसके बाद में देवता लोग तो उसी में उलझ के रह गए, लेकिन मतलब राक्षस लोग उसी में उलझ के रह गए और देवता लोग एक अपना लाइन लगा करके बैठ गए और उसको पी लिया। और जब उन्होंने उसको अमृत को पी लिया तो देवताओं वाली लाइन में एक व्यक्ति था राहु, राहु आकर के भी उस अमृत को पी गया। और अमृत को पीकर उसने जैसे गले के नीचे उतारा, उतनी देर में आकर के एक विष्णु के चक्र ने उसका गला तो काट दिया, लेकिन चूंकि वो अमृत पी चुका था तो उसका सर भी जिंदा रहा और धड़ भी जिंदा रहा। वही व्यक्ति हो गया राहु केतु, जो आज भी लोगों की कुंडली में कुंडली मार के बैठा रहता। ठीक है। <laughs> ये वही वाला राहु केतु है। तो मोहिनीअट्टम का संबंध किससे? भस्मासुर की कथा से और समुद्र मंथन से है। इनके कलाकार लिखो।
सर ये मंदराचल पर्वत है तो मतलब उसको उठा के समुद्र में
हाँ हाँ, उठा के समुद्र में लाया गया था। आज भी कहा जाता है जो मलेशिया है, मलेशिया और इंडोनेशिया का जो इलाका है जिसको मलय प्रायद्वीप कहते हैं, मलय द्वीप, ये मलय द्वीप इसी का बिगड़ा हुआ तो नाम है, वहीं पे मंदराचल पर्वत हुआ करता था। लिखो, वरना आप खुद सोचो कि दुनिया का सबसे बड़ा जो हिंदू टेम्पल है कहां पे है? अंकोर वाट, कंबोडिया में, जबकि वहां पे 99% मुस्लिम पॉपुलेशन रहती है। जबकि कभी ना कभी तो ऐसा रहा होगा ना कि वहां पे हिंदू धर्म को मानने वाले लोग रहे होंगे, और उन्हीं में से खमेर शासकों ने उसका निर्माण कराया था। लिखो, इसमें मोहिनीअट्टम के कलाकार हैं सुनंदा नायर, सुनंदा नायर और कल्याणी कुट्टी अम्मा, कल्याणी कुट्टी अम्मा, कल्याणी कुट्टी अम्मा, ये आपके इतने नाम हो गए। और भरतनाट्यम में चाहे तो एक नाम और जोड़ ले, वैजयंती माला का नाम, जो एक बहुत ही फेमस एक्ट्रेस हुई थी वैजयंती माला, वो भी आपकी भरतनाट्यम से जुड़ी है, वैजयंती माला। अब ये तो आपके हो गए क्लासिकल डांस, ठीक है। तो फिर से आपको बता दें कि क्लासिकल डांस वो डांस होते हैं जिनको करने के निश्चित नियम होते हैं, निश्चित उनके स्टेप होते हैं, और इसी के साथ साथ में हम कह सकते हैं कि नियमों से बंधे हुए हैं, ठीक है, और वेद शास्त्रों में वर्णन है। अब आपका क्या है, भारत के लोक नृत्य। देखिए लोक नृत्य की संख्या हजारों में है, लेकिन आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जब देखना है तो एक एक दो दो जो महत्वपूर्ण है उन्हीं का हम जिक्र करेंगे जो चर्चा में रहे। जैसे आपको याद होगा अभी कुछ दिन पहले पंडवानी डांस की एक कलाकार थी जिनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, क्या नाम था? तीजन बाई। तो तीजन बाई चर्चा में भी आई और पंडवानी से भी जुड़ी है। तो ये जो छत्तीसगढ़ से जुड़ी है तो छत्तीसगढ़ में हम पंडवानी का जिक्र करेंगे। सबसे पहला आपका क्या है, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश के लोक नृत्य में नाम लिखो, पहला नाम तो हो गया आपका कुचिपुड़ी क्लासिकल हो गया यहां से, और दूसरा नाम लिखो बुट्टा बोमलू, बुट्टा बोमलू।
बुट्टा बोमलू और लंबाडी डांस, बुट्टा बोमलू और लंबाडी डांस, लंबाडी, बुट्टा बोमलू और लंबाडी डांस, बुट्टा बोमलू और लंबाडी डांस। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में आ जाओ। अरुणाचल प्रदेश में छालो, अरुणाचल प्रदेश में है छालो डांस, छालो डांस और वार, बार्डो छाम, बार्डो छाम, बार्डो छाम, बार्डो छाम। हालांकि पूरा लिखने के बाद में कुछ जो मेन मेन होंगे उनको हम अंडरलाइन करवा देंगे। तीसरा है असम। असम में आपका है बिहू और बागुरुम्बा, बिहू बागुरुम्बा, इन दोनों को आप अंडरलाइन कर लेना, बिहू और बागुरुम्बा। बिहू किससे संबंधित है? फसल कटाई से संबंधित है या फसल से जुड़ा हुआ त्योहार है। ऐसे ही फसलों से जुड़े हुए त्योहार कौन कौन से हैं? जैसे जिस तरीके से बिहू है वैसे ही आपका होता है बैसाखी। बैसाखी कहां पे है और पोंगल कहां है? पोंगल आपका तमिलनाडु में है और ओणम, ओणम केरला में आता है। ठीक है, असम में आपका बिहू हो गया और बागुरुम्बा हो गया। बिहार में लिखो, बिहार में है जट जाटिन, हाँ जट जाटिन, जट जटिन डांस, जट जटिन डांस, जट जटिन डांस। एक है धोबिया नृत्य, धोबिया नृत्य। तीसरा है विदेशिया नृत्य, विदेशिया, विदेशिया नृत्य। विदेशिया का मतलब समझ रहे हैं?
विदेशिया का मतलब यह है कि जो बिहार का भोजपुर वाला इलाका है, भोजपुर के इलाके से जब भी हम भोजपुर कहते हैं तो बिहार और यूपी का जो पूर्वांचल वाला इलाका है, इनके बीच के इलाके में उसको भोजपुर क्षेत्र कहते हैं, क्योंकि भोजपुरी वहां पे बोली जाती है। और जब भोजपुरी बोली जाती है तो वहां के लोग पहले नौकरी करने के लिए बहुत दूर दूर तक जाया करते थे। खासतौर से अंग्रेजों के जमाने में एक रंगून शहर हुआ करता था, जो बहुत ही इंडस्ट्रियल शहर अपने जमाने में होता था। तभी देखो गीत भी बन गए, मेरे पिया गए रंगून, वहां से किया है टेलीफोन। तो इसका मतलब क्या है कि रंगून तक लोग जाते थे। ऐसे ही तमाम लोग विदेशों में काम करने के लिए जाते थे। तो यहाँ के देसी डांस, और कोई व्यक्ति विदेश में गया, विदेश से डांस सीख कर आया, तो देसी और विदेशी डांस का आपस में मिक्सअप कर दिया गया। देसी डांस में विदेशी डांस का तड़का लगा दिया गया तो बन गया विदेशी नृत्य। ठीक है, विदेशी डांस को देसी स्टाइल में करना, इसी को कहते हैं विदेशी नृत्य, जो बिहार के भोजपुर क्षेत्र में प्रचलित है। ठीक है, और बाकी हमने बताया था लौंडा नाच जो है, लौंडा नृत्य जो है वो भी आपका बिहार में ही पाया जाता है। ठीक है, अगला लिखो छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में आपका है पहला पंडवानी डांस, पंडवानी। और पंडवानी की जो कलाकार है उनका नाम लिख लो तीजन बाई। तीजन बाई ये पंडवानी की कलाकार है, पंडवानी, पंडवानी डांस। पंडवानी डांस की खास बात क्या है, जब भी पंडवानी डांस होता है तो इस डांस में कोई ना कोई एक हम थीम लेते हैं। और थीम कैसे लेते हैं, जैसे महाभारत की कोई थीम हमने ले ली, मान लीजिए हमने अभिमन्यु की वीरता, कि अभिमन्यु चक्रव्यूह के अंदर गए, चक्रव्यूह में क्या हुआ, कैसे महारथियों से मिल रहे हैं, या अर्जुन या कर्ण की लड़ाई जब हुई, तो विशेष प्रकार की हम लड़ाइयों को लेकर के उनका मंचन करते हैं। ठीक है, तो पंडवानी डांस हो गया। दूसरा लिखो पैथी, तीसरा दूसरा लिखो पैथी डांस, पैथी और कपालिक, कपालिक नृत्य। इसमें से केवल आप पंडवानी को ही याद रखिए। ठीक है, अगला नाम लिखो गुजरात। गुजरात में क्या है आपका? गरबा, डांडिया और भावई। भवई, गरबा, डांडिया और भवई। हाँ,
कैसे और पंथी डांस एक
पैथी और पंथी एक ही डांस है, एक ही डांस है। हाँ, छत्तीसगढ़ में।
पैथी डांस जब कहते हैं ना तो इंग्लिश में F P A N T H I हो जाता है, वही एक ही बात है, पैथी या पंथी एक ही बात है। अगला है गुजरात। गुजरात में गरबा इंडिया और भवई। गरबा डांस में क्या होता है? गरबा डांस बेसिकली जो होता है ये आपका नवरात्रि के समय में होता है। इसमें मटकी वगैरह लेकर के दीपक रखे जाते हैं और जो डंडिया है तो उसमें डंडियां बजाई जाती हैं। अगला देखो गोवा। गोवा का डांस है सिग्मो, सिग्मो और जगोर, सिग्मो और जगोर। हरियाणा का लिख लो जागोर, हरियाणा में भी जागोर चलता। हरियाणा में लिखो गुग्गा और जागोर, गुग्गा और जागोर। हालांकि हरियाणा में जो ज्यादा पूछा नहीं जाता है, गुग्गा और जागोर। हिमाचल प्रदेश में लिखो छापेली, हिमाचल प्रदेश में छापेली डांस, छापेली और महासू, छापेली और महासू। जम्मू कश्मीर में एक नाम लिखो राउफ, राउफ डांस। जम्मू कश्मीर में क्या है? राउफ, राउफ डांस। देखिए राउफ डांस, मंदजात, हिकत कई डांस है, लेकिन एक ही नाम आप रखो राउफ, राउफ डांस। इसके बाद में लिखो झारखंड, झारखंड में लिखो सरहुल। हाँ, सरहुल फेस्टिवल के दौरान ही तो डांस होता। जैसे अभी पढ़ाएंगे आपको भागोरिया नृत्य, भागोरिया ट्राइब्स भी है और भागोरिया डांस भी है, ठीक है। हाँ लिखो सरहुल, सरहुल उत्सव के दौरान में जो डांस होता है उसी को बोलते हैं सरहुल नृत्य। सरहुल आपका हो गया। दूसरा लिखो डोमचक, डोमचक, डोमचक डांस। केरल में लिखो, केरल में आप लिखो, केरल के दो नाम तो शुरुआत में ही हो गए, कथकली और मोहिनीअट्टम, तो उनको तो लिखना नहीं है। इसको आप लिखो काली का कृषि, पहला नाम लिखो केरल में काली का कृषि, काली काक ऋषि, हाँ। दूसरा है मरगम कली, जैसे कथकली है वैसे मरगम कली, मरगम कली। कुडियाट्टम, कुडियाट्टम ये आपका एक बार पूछा गया, कुडियाट्टम, कुडियाट्टम, कुडियाट्टम। अभी तक जो आपने लिखे हैं इनमें से असम वाला आपका बिहू याद रखना है आपको, विदेशिया और छत्तीसगढ़ का पंडवानी, और जम्मू कश्मीर का रऊफ, और केरल का सरहुल, झारखंड का, झारखंड का सरहुल और केरल का कलारी, मरगम कली और कुडियाट्टम। ठीक है, एक नाम और केरल में जोड़ लो, कलारी पयट्टू, या एक मार्शल आर्ट भी है और मार्शल आर्ट के समय में जो डांस होता है उसी को बोलते हैं कलारी पयट्टू डांस जो है वो मार्शल आर्ट सीखने दौरान में किया जाता है। ठीक है, और ये भारत का सबसे पुराना मार्शल आर्ट भी है। महाराष्ट्र में आ जाओ, महाराष्ट्र में कौन कौन फेमस है? लावनी और तमाशा। देखो लावनी और तमाशा ये महाराष्ट्र में है, लावनी डांस और तमाशा। अभी कुछ दिन पहले जो बाजीराव मस्तानी मूवी आई थी तो उसमें जो, हाँ, जो गाना था जिसमें दोनों एक्टर्स ने किया था वो यही डांस था, लावनी डांस, लावनी डांस तमाशा। मध्य प्रदेश में लिखो, मध्य प्रदेश में लिखो जवारा, जवारा डांस। दूसरा है भागोरिया नृत्य, जवारा भागोरिया नृत्य। सेला भडोनी डांस, सेला भडोनी डांस, सेला भडोनी डांस। देखो आप अलग से एक लाइन में लिखो, भागोरिया नृत्य भीलों में प्रचलित है, भील ट्राइब्स में प्रचलित है। हाँ, ऐसा तो कुछ नहीं है क्योंकि लोक नृत्य है ना, लोक नृत्य में फेमस डांसर कभी पूछे नहीं जाते हैं। जैसे पंडवानी एक नाम हो गया, उनको तीजन बाई को मिल गया इसलिए उनका नाम प्रचलित हो गया, वरना क्लासिकल डांस की पर्सनैलिटी पूछी जाती है, लोकल डांस में तो तमाम लोग होते ही हैं।
भागोरिया नृत्य कहां पे होता है? भील जनजाति में। भील जनजाति कहां पाई जाती? एमपी में पाई जाती है सबसे ज्यादा, एमपी, छत्तीसगढ़। आपको पता है भीलों में एक त्योहार होता है गोल गधेड़ो, नाम सुना है? गोल गधेड़ो का नाम सुना है? नाम ही नहीं सुना। गोल गधेड़ो, गोल गधेड़ो का मतलब यह है कि भील जनजाति में जब शादी विवाह होता है तो उनके यहाँ एक नियम यह है कि जैसे चार छह दस गांव के जो भी कैंडिडेट हैं भील जनजाति के लोग, वो सब क्या करते हैं, शादी के समय में क्या होता है कि एक बहुत सारे गार्जियन आके यहाँ पे बैठते हैं और यहीं पर मैदान में एक लकड़ी का बड़ा सा पिलर लगाया जाता है। इसी पिलर के ऊपर में गुड़ और चना बांध के डाल दिया जाता है, ऊपर पिलर में बांध दिया जाता है, और तमाम जो भील कम्युनिटी की लड़कियां होती हैं वो इसी पिलर के चारों तरफ खड़ी रहती हैं। यदि कोई भील नवयुवक इस घेरे को तोड़ करके और उस पर चढ़ करके गुड़ और चने को खा ले तो उसके पास में चॉइस होती है कि इनमें से वो किसी एक के साथ में विवाह कर सकता है। अब सुन तो लो पूरी बात, ये इतना आसान नहीं है ना कि जब आप घेरा को तोड़ने जाएंगे तो ये लड़कियां आसानी से आपको चढ़ने ऊपर नहीं देंगी। आप ऊपर चढ़ रहे हो, टांग पकड़ के नीचे खींच लिया गया। मतलब यह है कि जो तमाम प्रकार की समस्याओं को तोड़ करके ऊपर जाएगा वही तो बाहुबली होगा। यानी ये शौर्य बाहुबल की प्रति होती है।
लाएगा तो समस्या ही।
वो एक बात की मैटर है। आपने कभी फिल्में देखी हैं कि फिल्मों में क्या है कि नायक और नायिका मिलते हैं, लड़ाई झगड़ा होता है और फिर उसके बाद में दोनों मिल जाते हैं, विवाह हो जाता है और उसके बाद में लिख कर आ जाता है the end. क्योंकि असली <laughs> कहीं आपने देखा किसी भी मूवी में नायक नायिका के मिलने के बाद में the end लिख कर आ जाता है, यानी फिल्म खत्म हो गई, जबकि असली समस्या तो उसके बाद शुरू होने वाली है। <laughs> वो समस्या तो बताई नहीं जाती। <laughs> ठीक है, तो वो कह रहे हैं कि वो पर्सनल समस्या अपना अपना लोग झेलेंगे, वो नहीं दिखाते हैं। ओवरऑल जो है शुरुआत की जो बातें हैं वो फिल्मों में दिखा देते हैं, लास्ट में खत्म कर देते हैं। खैर यहां पे हम कहने की कोशिश कर रहे थे कि ये केवल भीलों में ही पाया जाता है, इसीलिए इसको बोलते हैं गोल गधेड़ो। और भागोरिया का मतलब क्या है? भागोरिया नृत्य इनके यहाँ ये मनाया जाता है कि भागोरिया एक मेला होता है। इसी मेले के में सिर्फ भील जनजाति के लोग आ जा सकते हैं। गार्जियन जो होते हैं वो मेले के बाहर रहते हैं और भील जनजाति के लड़के लड़कियां इस मेले के अंदर में जाते हैं। यहाँ पर बहुत सारे झूले लगे हुए हैं, खाने पीने की चीजें लगी हैं, और वहीं मेले में घूमते हुए जो भी इनके लड़के लड़कियां हैं वो अपने लिए योग्य भावी वर और वधू की तलाश करते हैं। ये <laughs> और ये दोनों की बात बन गई तो मेले में बाहर आते हैं और अपने गार्जियन से बता देते हैं कि हमने पसंद कर लिया, तो घर वाले कहते भाग जाओ। उसी सेंस में भागोरिया त्योहार होता है, मतलब प्रतीकात्मक तौर पर। पहले किसी जमाने में होता रहेगा होगा, लेकिन उसी बात को मनाया जाता है। तो ये भागोरिया नृत्य वहीं से निकल कर आया है भील जनजाति से। इसमें से भील जनजातियों वालों को मौका मिलेगा, सबको मौका नहीं मिलेगा।
आगे देखो मणिपुर में देखो, मणिपुरी डांस में राई नृत्य वहां नहीं है, राई नृत्य आपका बुंदेलखंड में है, यूपी में, यूपी के बुंदेलखंड में आता है। राई नृत्य, मयूर नृत्य, दीवारी नृत्य, इस तरीके के नृत्य, ठीक है, उसका भी जिक्र करेंगे। यूपी भी तो है इसमें लास्ट में। लिखो जवारा, मध्य प्रदेश में लिखो, मध्य प्रदेश हो गया। मणिपुर लिखो थांगटा, थांगटा, थांगटा नृत्य मार्शल आर्ट जैसा ही होता है थांगटा नृत्य। थांग का मतलब तलवार, टा माने होती बर्छी, तलवार बर्छी का यूज करके होता थांगटा। दूसरा लिखो नूपा, नूपा नृत्य। ये दोनों आपके यहीं पे हैं मणिपुर में, थांगटा और नूपा नृत्य। मेघालय का बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लिखना चाहो लिख लो, बाकी इंपॉर्टेंट नहीं है। इसका नाम है साद सुख, साद सुख। अगला लिखो मिजोरम, मिजोरम में लिखो चिराओ, मिजोरम में नृत्य का नाम है चिराओ। ये क्वेश्चन आपका कई बार पूछा गया, चिराओ नृत्य कहां पे होता है? चिराऊ, चिराओ नृत्य। और जंगतालम, दूसरा है जंगतालम, जंगतालम, जंगतालम। नागालैंड में लिखो रेंगमा, रेंगमा, रेंगमा कहां पे? नागालैंड में। आपको क्वेश्चन भी पूछा जाता है नागालैंड में पहाड़ियों का नाम, रेंगमा पहाड़ी कहां पे है? तो इसी सेंस से बना है कि इस पहाड़ी पर रहने वाले लोगों का डांस है रेंगमा डांस। दूसरा लिखो बांस नृत्य, बैम्बू डांस। बांस नृत्य का मतलब समझ रहे क्या है, क्या होता है बांस नृत्य में? बांस की जरूरत क्या पड़ती? नहीं नहीं नहीं, वो नहीं होता। बांस नृत्य में क्या होता है कि ये जैसे बांस रखे हुए हैं, इस तरीके से बांस रखे हैं, एक व्यक्ति इस बांस को पकड़ लेगा, इस बांस को पकड़ लेगा, एक इधर पकड़ेगा, एक इधर पकड़ेगा। इन दोनों इन दोनों बांसों के बीच में जो डांसर होगा वो यहाँ पे डांस करेगा।
जैसे रस्सा गिरता
हाँ, जैसे रस्सा कह सकते हो। यहाँ पे क्या है कि एक व्यक्ति ने बांस पकड़ रखा, एक इधर पकड़ा, एक इधर पकड़ा, यानी दो दो आदमियों ने जो भी बांस पकड़ रखा है उसके बीच का जो स्पेस होगा उसी में डांस किया जाएगा। इसी को बोलते हैं बांस नृत्य या बैम्बू डांस। अगला लिखो उड़ीसा, उड़ीसा में लिखो छाऊ नृत्य, छाऊ, छाऊ का मतलब समझ रहे हैं? चाहू का मतलब होता है मुखौटा, छाऊ का मतलब होता है मुखौटा, यानी मुखौटा वाला डांस, हाँ, कि किसी व्यक्ति का मास्क लगा करके डांस करना, छाऊ। दूसरा है गोतीपुआ, गोतीपुआ, गोतीपुआ डांस। अगला लिखो पंजाब। पंजाब में आपका है भांगड़ा और गिद्दा और धमाली। धमाली, गिद्दा, भांगड़ा तो आप समझ रहे हैं, गिद्दा क्या होता है? हाँ, यानी जब कोई लड़की भांगड़ा वाले डांस को करती है तो लेडीज भांगड़ा ही गिद्दा कहलाता है। और धमाली का मतलब क्या होता है कि कोई भी लड़के और लड़कियां एक दूसरे का ऐसे हाथ पकड़ ले और हाथ पकड़ करके फिर चारों तरफ राउंड राउंड में घूम जाए। खेला है कभी? कीकली डांस जैसा, हाँ वही होता है, कीकली डांस जैसा ही है, ठीक है, वही होता है धमाल डांस जो यहाँ पे है, और इसी को कीकली कह देते हैं वहां पे आ, कश्मीर में। अगला लिखो आप राजस्थान। राजस्थान में लिखो घूमर, घूमर, घूमर हो गया, गणगौर, तेरह ताली, तेरह ताली, कालबेलिया। इसमें आप कालबेलिया का जरूर याद रखें। लिखो, आपने एक संस्था का नाम सुना होगा यूनेस्को, कहां पे इसका हेडक्वार्टर है? यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहां पे है? पेरिस में है, जिनेवा में नहीं। तो यूनेस्को ने क्या किया है कि कालबेलिया को 2010 में क्या घोषित किया? अमूर्त विरासत स्थल, abstract heritage, abstract heritage of mankind, मानव जाति की अमूर्त धरोहर घोषित किया गया है कालबेलिया को। आपको यह बात पता नहीं पता कि जो कालबेलिया होते हैं ये सपेरे होते हैं, स्नेक कैचर वाली जाति से संबंधित होते हैं। और कालबेलियों के समय में जब विवाह होता है तो विवाह के समय में इनके माता पिता अपनी लड़की को पांच छह सांप देते हैं और उस सांप पिटारे में रख करके दिए जाते हैं। वो इसलिए दिए जाते हैं कि कल को सास कुछ कहे तो दो चार सांप फेंक दो उसके ऊपर। <laughs> तो उसके पुराने हो चुके होंगे सब। ये दिया जाता है, उपहार में दिया जाता है। हाँ अभी भी दिया जाता है। अब यह कि पांच नहीं दिया जाता होगा तो एक दो दिए जाते होंगे, ठीक है। लेकिन यह है कि आज भी ये परंपरा उनके यहां पर है कि इनके यहाँ की लड़कियों की जब शादी होती है तो दिया जाता है। देखो घूमर डांस में तो खास बात यह है कि जो लहंगा पहना जाता है, लहंगा में जितना ज्यादा घुमावदार होगा, प्लस उस पर कितना ज्यादा स्टोन वर्क होगा, कांच के टुकड़े लगे होंगे, कितना लाइट का रिफ्लेक्शन करेगा, उस पर बेहतर होता है घूमर डांस। कौन? कालबेलिया वाले? कालबेलिया अभी भी जिंदा है, राजस्थान में पाई जाती है ना सपेरा जाति। आज भी तमाम लोगों को जो सांप पकड़ने के लिए बुलाया जाता है और सांप काटने की दवाइयों का इलाज ये सब इनके पास में होता है। ये सब इनका खानदानी विरासत में चल रहा। सांप कहाँ विलुप्त हो गए? कई तो ऐसे ऐसे जगह पे, स्नैक आइलैंड पे आप जाओगे तो वहां पे सांप ही सांप दिखेंगे। क्या सांपों का एक अपना देवता ही रहते हैं। अभी जब आपका चल रहा था यूक्रेन रशिया का वार चल रहा था, तो बीच में एक बार स्नेक आइलैंड का जिक्र आया था। स्नेक आइलैंड आप गूगल पर देखेंगे तो आपको पूरा सांप ही सांप दिखाई देंगे। यहां पर हम कहने की कोशिश कर रहे हैं, गणगौर एक त्योहार होता है, उस दौरान में डांस होता है। तेरह ताली का मतलब होता है कि जो मजीरे होते हैं, मजीरा सुना है, जो आपस में लड़ाया जाता है मजीरा, शरीर में तेरह जगह पर कलाकार के द्वारा हाथों में, पैरों में, पेट में, गर्दन में, हर जगह पर तेरह जगह पर मजीरे बांध लिए जाते हैं। और जब डांस किया जाता है, मजीरा नहीं देखा? अक्सर गांव वगैरह में आपने देखा होगा ढोलक के साथ में मजीरा बजता है, ठीक है, इस तरीके से नहीं होता ढोलक के साथ में एक बजने वाला म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, देखा नहीं देखा? नहीं देखा? देखा। तो तेरह जगहों पर बांध करके डांस किया जाता है। तो जब डांसर डांस करता है तो कुछ ऐसे डांस के स्टेप होते हैं कि वो जो मजीरा होता है वो भी आपस में लड़ते हैं तो एक आवाज आती है। तो तेरह ताल, तेरह जगह से आवाज आ रही है, इसी को बोलते हैं तेरह ताली। काल कालबेलिया का मतलब क्या है? कालबेलिया का मतलब यह है कि जैसे कि घेरा है, इस घेरे में यहां पर कालबेलिया समुदाय की महिलाएं खड़ी हो गई, और महिलाएं जो खड़ी होती हैं इनका जो ड्रेस होता है वो भी ऐसा होता है कि ब्लैक एंड रेड कॉम्बिनेशन होता। घाघरा इनका ब्लैक कलर का, ऊपर अपर पार्ट जो है ब्लैक कलर का, और इसके बाद में जो पुरुष होते हैं वो यहां पे खड़े होकर के बीन पकड़े रहते हैं। अब पुरुष जो है बीन बजाते हुए इधर को भागते हैं इस डायरेक्शन में, और महिलाएं डांस करते हुए इस डायरेक्शन में चलती हैं। इसी को हम नाग नागिन डांस या कालबेलिया डांस कहते हैं, ठीक है, ये इनकी खास बात है। तो पुरुष बीन बजाते हैं और महिलाएं उस बीन पर डांस करती हैं, इसी को कहते हैं कालबेलिया डांस। आगे लिखो, ये आपने लिख लिया था, यूनेस्को ने इसे एब्स्ट्रैक्ट heritage of mankind, मानव जाति की अमूर्त विरासत घोषित किया। लिख लो, यूनेस्को ने कालबेलिया को अमूर्त विरासत घोषित किया, इनटेंजिबल हेरिटेज या एब्स्ट्रैक्ट हेरिटेज घोषित किया। ठीक है, अगला देखो सिक्किम। सिक्किम में नाम लिखो तमांग सेलो डांस, तमांग, तमांग सेलो, तमांग सेलो डांस। एक और नाम लिख लो मारुनी, मारुनी डांस या मारुनी नाच, मारुनी नृत्य। तमिलनाडु में लिखो, तमिलनाडु में पोंगल, पोंगल, तमिलनाडु में पोंगल डांस और कोलट्टम। आपने तिरुवल्लुवर का नाम सुना है? तिरुवल्लुवर, जिन्होंने संगम एज में एक किताब लिखी थी तिरुक्कुरल। तिरुक्कुरल तिरुवल्लुवर के द्वारा लिखी गई किताब है। यह किताब तमिल साहित्य का बाइबल कहलाती है या इसको तमिल भाषा का पांचवा वेद भी कहा जाता है। इतनी महत्वपूर्ण किताब है। और ये बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इस साल प्रधानमंत्री के द्वारा इनके जन्मदिन को, इनके जन्मदिन पर बधाई दी गई और एक बड़े स्तर पर दिल्ली सरकार ने, मतलब केंद्रीय सरकार ने एक कार्यक्रम किया था। और माना जाता है कि साउथ में तिरुवल्लुवर भगवान विष्णु के अवतार माने जाते हैं और उन्हीं की याद में पोंगल त्योहार मनाया जाता है। पोंगल का जो पांचवा दिन होता है वो तिरुवल्लुवर को ही समर्पित है। तो ये आपका करंट अफेयर्स का भी पार्ट हो सकता है। तो आप एक अलग से लाइन लिख लो, इसी में लिखो तिरुवल्लुवर पोंगल त्योहार से संबंधित है। Thiruvalluvar related to Pongal festival. और तिरुवल्लुवर ने तिरुक्कुरल नामक किताब लिखी। तिरुवल्लुवर ने तिरुक्कुरल, तिरुक्कुरल नामक किताब लिखी। Thiruvalluvar wrote Thirukkural. It
फेस्टिवल है डांस।
क्या पोंगल फेस्टिवल है, फेस्टिवल के दौरान में डांस किया जाता है, फेस्टिवल के दौरान। जैसे दीपावली क्या है, एक फेस्टिवल है, और बुंदेलखंड में दीपावली के साथ में दिवाली नृत्य किया जाता है, तो डांस हो गया। ठीक है, त्योहार पे ही तो डांस होगा। डांस कब करेंगे लोग? जब कोई खुशी वाला त्योहार होगा। हाँ, आप लिखो, तिरुवल्लुवर ने तिरुक्कुरल नामक किताब लिखी जिसे तमिल साहित्य का बाइबिल कहा जाता है। This book considered as Bible of Tamil literature, Bible of Tamil literature या फिफ्थ वेदा, पंचम वेद। इसे तमिल साहित्य का बाइबिल कहा जाता है या पंचम वेद कहा जाता है। समझ रहे हैं? इसे तमिल साहित्य का पांचवा वेद कहा जाता है या पंचम वेद कहा जाता है। यानी जो चार वेद हमारे हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, उन्हीं के साथ में तमिल साहित्य की बात करते हैं। और जब भी हम तमिल साहित्य की बात करते हैं तो ये हमारा शुरुआती दौर का जो संगम लिटरेचर है वहां पे है। ये किताब इतनी महत्वपूर्ण क्यों मानी जाती है? जैसे जो महत्व तो हमारे यहाँ पर इन किताबों का है, अर्थशास्त्र की किताब का ले लो या वेदों का ले लो, वैसे ही मानव जीवन के बारे में बताने के लिए वहां पर वो किताब लिखी गई है। अगला आपका क्या है? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश का लिखो लोक नृत्य। सबसे पहले लिखो नौटंकी। नौटंकी, आपको जानकर हैरानी होगी कि उत्तर प्रदेश का सबसे लोकप्रिय नृत्य नौटंकी ही है, और ये इतना लोकप्रिय नृत्य है कि हर घर में खेला जाता है। <laughs> बस पात्र बदल जाते हैं, कहानियां बदल जाती हैं। समझ गए? हर घर में खेला जाता है नौटंकी, बात इतने बड़े होते हैं। रासलीला, दूसरा लिखो रासलीला। रासलीला भी यहीं का है। और तीसरा है कजरी, कजरी नृत्य। कजरी सावन के महीने में नहीं होता कजरी, कजरी गीत गाए जाते हैं, उन गीतों पे डांस किया जाता है, कजरी नृत्य। अगला लिखो चरकुला, ये आपका ब्रज में है। चरकुला कहां पे है? ब्रज भाषा, ब्रज क्षेत्र में है। राई नृत्य ये आपका बुंदेलखंड क्षेत्र में है। बुंदेलखंड यानी एमपी यूपी वाला ही पार्ट। चरकुला ब्रज वाला पार्ट। और उत्तराखंड को लिखो, उत्तराखंड में भोटिया नृत्य, भोटिया, भोटिया, एक भोटिया जो होते हैं वही कुछ लोग अपने नाम के आगे भाटिया लगा लेते हैं, तो भाटिया जो है भोटिया का ही बदला हुआ नाम है। भोटिया वहां की ट्राइब्स होती हैं।
भोटिया जनजाति पाई जाती है ना वहां, लेकिन हम कह रहे हैं भोटिया जनजाति जब यहां पर आती है तो भाटिया लिख लेते हैं अपने आप को, ठीक है। तो ये सिक्किम से लेकर उत्तराखंड यानी पहाड़ी क्षेत्रों में पाए जाते हैं। तो भोटिया नृत्य आपका कहाँ पे होता है? उत्तराखंड में। और दूसरा नाम है चमफुली, चमफुली, भोटिया डांस और चमफुली ये आपका उत्तराखंड में है। और आपको बता दें, यदि आप राजस्थान, पंजाब, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और बिहार, असम, इतने नाम पर्याप्त है तो इतने नाम में क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। कई बार सीधा सीधा क्वेश्चन नहीं मिलेगा तो एलिमिनेशन थ्योरी से मिल जाएगा कि इसमें से ये नहीं होगा। आठ स्टेट हैं जो सबसे ज्यादा आते हैं। एक यहां पे आपका लिखा है नोट्स में कुछ लिख लो, तो नोट्स में आप पश्चिम बंगाल का लिख लो, क्योंकि इस समय नवरात्र भी चल रही है और पश्चिम बंगाल में बड़े स्तर पर एक होता है जतरा। जतरा नाम सुना है? जतरा या जतारा जिसको बोलते हैं, कि दीपक जलाकर हाथों में रखा जाता है और वो हाथों में दीपक दोनों हाथ में होगा और जबरदस्त तरीके से डांस किया जाता है घूम घूम करके, और दीपक बुझता भी नहीं। ये खास बात है। पश्चिम बंगाल में लिखो, पश्चिम बंगाल का डांस लिखो जतरा बाउल। पश्चिम बंगाल का डांस है जतरा और बाउल। हाँ, जतरा बाउल, जतरा बाउल और लाठी नृत्य, लाठी, लाठी नृत्य। हाँ, ये भी बंगाल में, ये तीनों बंगाल में है। हाँ देखो लाठी, बस ये आपके पूरे हो गए। ये टॉपिक आपका पूरा कंप्लीट हो जाता है यहां से, ठीक है। ये बहुत ज्यादा इसमें फैक्ट आपके आ गए, इसीलिए हमने कहा था पांच छह सात जो है वो चीजें आप याद रखिए। अगला आप देखो, दूसरा टॉपिक दिया गया Indus valley civilization. Indus valley civilization में बहुत सारी इसमें नाम जो दिए गए हैं, कुछ मेन मेन बातों पे डिस्कस कर लेते हैं, कुछ मेन मेन बातों को डिटेल में कर देते हैं, बाकी में लिखा के छोड़ देते हैं, ठीक है। देखो सबसे पहले जब हम देख लेते हैं मैप पे, ये देखिए, इंडस वैली सिविलाइजेशन का मतलब यह है कि यहां से लेकर के इस तरीके से इलाके में ये फैला हुआ था। और ये जो पूरा एरिया है ये लगभग 14 लाख स्क्वायर किलोमीटर, 14 लाख वर्ग किलोमीटर में इंडस वैली सिविलाइजेशन का विस्तार था। यदि हम इसके पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण में जाएं तो इसके सबसे ऊपर में आपका मिलेगा मांडा, मांडा। और मांडा किस नदी किनारे है? चिनाब नदी के किनारे। कहां पे है? जम्मू कश्मीर में। यदि हम पूरब की ओर आ जाएं, राखी गढ़ी यहां पे दे दिया, यहीं पे आपका आलमगीरपुर, इसमें नाम नहीं दिया है, आलमगीरपुर, आलमगीरपुर ये कहां पे है आपका? किस नदी के किनारे? हिं-, हिंडन नदी के किनारे। कहां पे? मेरठ में है। यानी इस सभ्यता का जो ईस्टर्न पॉइंट है वो है आलमगीरपुर। इस सभ्यता का जो साउथ का है वो है दैमाबाद। दैमाबाद जो है वो महाराष्ट्र में है, गोदावरी की सहायक नदी के पास, महाराष्ट्र में। और चौथा जो है वो है आपका सुतकांगेडोर। सुतकांगेडोर ये आपका पड़ता है बलूचिस्तान में। और जिस समय ये सभ्यता बनी थी उस समय इस सभ्यता के नगरों में कहा जाता है कि दुनिया में सबसे पहला जो शहर का हमें साक्ष्य मिलता है वो हमें यहीं से मिलता है। दुनिया के सबसे पहले जो हमें साक्ष्य मिले वो यहीं से मिले। तो सबसे पहले आप इसमें देखो, इसमें पूछा गया है कि एक्सकेवेटर कौन है और उसके निष्कर्ष क्या है। तो इसी में नोट करो, हड़प्पा सबसे पहले लिखो 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा। हड़प्पा की खोज 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा। और खोज या निष्कर्ष में आप सबसे पहले लिखो अन्नागार के साक्ष्य मिले, evidence of granaries, evidence of granaries, अन्नागार के साक्ष्य मिले। अन्नागार का मतलब क्या हुआ? जहां पे अनाज रखा जाता था, ग्रेनरीज, एविडेंस ऑफ ग्रेनरीज, अन्नागार के साक्ष्य यानी जहां पे हम रखते थे। दूसरा लिखो स्वास्तिक सिंबल, स्वास्तिक चिन्ह भी हमें यहीं से मिला, स्वास्तिक सिंबल, स्वास्तिक चिन्ह यहीं से प्राप्त हुआ।
और बाकी जो मेन मेन और भी चीजें मिली वो हमें यहाँ पे नहीं लिखना है, जैसे मॉडल ऑफ बुलक कार्ट भी यहीं से मिल गया था हमें, और एक मानव कंकाल भी मिला था हमें पत्थर का, ठीक है। तो इतना नहीं पूछेगा। 1921 में दयाराम साहनी, और दयाराम साहनी और ये जो आपका हड़प्पा है किस नदी किनारे है? रावी नदी के किनारे। मोहनजोदारो किस नदी के किनारे है? सिंधु के किनारे। कब खोज हुई? आर डी बनर्जी ने खोज की 1922 में। मोहनजोदारो के बारे में लिखो, आर डी बनर्जी ने 1922 में खोज की। 1922 में आर डी बनर्जी के द्वारा इसकी खोज की गई। खुदाई करता में लिखो आर डी बनर्जी, पूरा नाम है राखाल दास बनर्जी, राखाल दास बनर्जी। यहां से हमें क्या मिला है? स्नानागार के साथ evidence of great bath, great bath स्नानागार के साक्ष्य मिले हैं। ग्रेट बाथ मिला हमें यहां से, ग्रेट बाथ मिला हमें यहां से। इसके अलावा ब्रॉन्ज इमेज लिखो, bronze image of a dancer, नर्तकी की कांसे की मूर्ति मिली है, नर्तकी की कांसे की मूर्ति मिली है, एक नर्तकी की कांस्य प्रतिमा मिली है, नर्तकी की कांस्य प्रतिमा मिली है। तीसरा, पशुपति महादेव की मुहर मिली है, सील साफ पशुपति महादेव, पशुपति महादेव की मुहर मिली है। हाँ, पशुपति महादेव की एक मुहर मिली है, सील साफ पशुपति महादेव, ठीक है। इसके बाद में आप लिखें तीसरा क्या नाम है? चन्हूदड़ो। चन्हूदड़ो की खोज एन जी मजूमदार के द्वारा 1931 में की गई। N G Majumdar, N G Majumdar के द्वारा की गई, 1931 में की गई। कहां पे है? सिंध में है, इंडस नदी के किनारे। सिंध में इंडस नदी के किनारे, सिंध में है इंडस नदी के किनारे। और हमें मिला यहां से क्या है? बीड मेकर्स फैक्ट्री, मनका बनाने का कारखाना। बीड मेकर्स फैक्ट्री, मनका बनाने का कारखाना। मनका, मनका का मतलब है बीड, बीड का मतलब है कि जो पत्थर होते हैं, पत्थरों यानी जो स्टोन ज्वेलरी होती है उसी को बोलते हैं बीड। मनका बनाने का कारखाना प्राप्त हुआ है हमें यहां से, मनका बनाने का कारखाना। इसके बाद में आप यहां पे लिख सकते हैं बाकी लिखना नहीं है, वो ये है कि माना जाता है कि यहीं से हमें लिपस्टिक के भी साक्ष्य पहली बार यहीं से मिले थे। ठीक है, एक प्रकार की अपने जमाने में ये अपने कॉस्मेटिक प्रोडक्ट के लिए जाना जाता था। ठीक है, चन्हूदड़ो। अगला लिखो लोथल। लोथल की खोज आर राव के द्वारा की गई 1953 में। आर राव 1953 में, आर राव के द्वारा 1953 में की गई। किसकी? लोथल की। लोथल की नदी है भोगवा नदी। भोगवा नदी, भोगवा नदी गल्फ ऑफ कैम्बे, खंभात की खाड़ी के पास, भोगवा नदी। लोथल आप इसी आसन में लगा लो, इसे हड़प्पा का मैनचेस्टर कहा जाता था, मैनचेस्टर ऑफ हड़प्पा। लिखो Lothal was considered as Manchester of Indus civilization. इसे सिंधु सभ्यता का मानचेस्टर कहा जाता था। जैसे आज भारत का मानचेस्टर कौन है? अहमदाबाद है। कानपुर उत्तर भारत का मानचेस्टर है। और दक्षिण भारत का क्या है? कोयम्बटूर। और कोयम्बटूर कहाँ है? तमिलनाडु में। ठीक है, और केवल भारत का पूछेगा तो अहमदाबाद। आगे है लोथल में क्या मिला? प्रथम मानव निर्मित बंदरगाह, फर्स्ट मैन मेड पोर्ट। लोथल में मिला हमें फर्स्ट मैन मेड पोर्ट। दूसरा मिला है हमें डॉक यार्ड। डॉक यार्ड का मतलब होता है पोताश्रय, जहां पे बड़े बड़े जहाज आके रुकते हैं। डॉक यार्ड, पोताश्रय, जहां पे बड़े बड़े जहाजों के रुकने की जगह होती है उसे हम डॉक यार्ड कहते हैं। अगला लिखो, और ये लिख लिया आपने, लोथल को सिंधु सभ्यता का मानचेस्टर कहते हैं। ठीक है, अगला लिखो कालीबंगा। कालीबंगा कहाँ है? राजस्थान में। लिखो घोष के द्वारा, अमलानंद लिखो ए घोष के द्वारा, या केवल घोष लिखो, घोष के द्वारा 1953 में खोज की गई। घोष, ए घोष के द्वारा 1953 में इसकी खोज की गई। लोकेशन लिखो राजस्थान में घग्गर नदी के किनारे, राजस्थान में घग्गर नदी, घग्गर नदी के किनारे।
घग्गर नदी के किनारे इसकी खोज की गई। यहां से हमें क्या मिला है? यहां से हमें मिला है लकड़ी का हल, वुडन प्लाऊ। यहां से हमें वुडन प्लाऊ, लकड़ी का हल समझ रहे हैं, जैसे पहले किसान लोग अपने खेतों में चलाते थे, लकड़ी का हल होता था और नीचे लोहे का लगा रहता था। लेकिन उस जमाने में क्या था, लकड़ी का हल भी है और लकड़ी की ही एक जो है लकड़ी दूसरी लगी थी, उसी से खेतों की जुताई की जाती थी। और दूसरा क्या लिखा आपने, वुडन प्लाऊ, बस एक ही नाम लिख लो। अगला नाम लिखो धौलावीरा। धौलावीरा, धौलावीरा जो है आपका रन ऑफ कच्छ में है, रन ऑफ कच्छ गुजरात। और इसको दो बार अंडरलाइन कम से कम कर लो, आर एस बिष्ट के द्वारा खोज की गई 1985 में। हाँ, आर एस बिष्ट 1985, आर एस बिष्ट के द्वारा इसकी खोज की गई, एक्सकेवेशन किया गया। यहां से हमें क्या मिला है? यहां से हमें स्टेडियम के साक्ष्य मिले हैं, एविडेंस ऑफ स्टेडियम। हाँ, बैड स्टेडियम के साक्ष्य मिले हैं हमें यहां से। दूसरा है वाटर रिजर्वायर, विशाल जलाशय प्राप्त हुआ। वाटर रिजर्वायर, वाटर रिजर्वायर का मतलब है जहां पे बरसात का पानी खूब इकट्ठा हो जाया करता था। और सबसे जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि यूनेस्को ने इसे भारत का 40वां वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया। UNESCO declared Dholavira as 40 world heritage site of India. 40वां, हाँ, धोलावीरा को विश्व विरासत स्थल, world heritage site. UNESCO declared Dholavira as India's fourteenth world heritage site. एक चीज आपको और दिखा देते हैं, धोलावीरा को 2021 में किया गया था। अब टोटल इस समय कितने हैं वर्ल्ड हेरिटेज साइट? 42। और 42 वाला कौन सा है? अभी दो कौन सी साइट है बताइए? शांति निकेतन और और होयसल के मंदिर, होयसल टेम्पल को मिला है। होयसल टेम्पल देखो, सबसे पहले हम देखते हैं, अभी इसके पहले हमने आपको लोथल लिखवाया है, ठीक है।
अभी हमने इसके पहले लोथल का जिक्र किया था, तो लोथल के बारे में एक चीज बता दें आपको, भारत सरकार का एक प्लान है कि लोथल को डेवलप किया जाए। किस तौर पर लोथल को डेवलप किया जाए कि भविष्य में हम इस तरीके का एक म्यूजियम बना दें, नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स। और इस तरीके से जब हम डेवलप करेंगे तो पूरी दुनिया को यह मैसेज आएगा कि दुनिया का पहला पोर्ट हमारे पास था, दुनिया का पहला पोर्ट हमारे पास था, और इसी बहाने लोग यहां पर घूमने के लिए आएंगे। तो यहां पे आपने लोथल लिखा था, लोथल वाली जगह पर एक चीज लिख लो, भारत सरकार ने लोथल को राष्ट्रीय सामुद्री, राष्ट्रीय सामुद्रिक विरासत परिसर के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया। Government of India announced Lothal developed as maritime museum या national maritime, national maritime heritage complex. इसे नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स के रूप में विकसित किया जाएगा। इसे राष्ट्रीय सामुद्रिक परिसर के रूप में विकसित किया जाएगा और इसका उद्देश्य अंतरराष्ट्रीय पर्यटन को बढ़ावा देना है। Its objective to promote international tourism. इसका उद्देश्य अंतरराष्ट्रीय पर्यटन को बढ़ावा देना है। ठीक है, तो एक बड़े स्तर पर बड़ा काम है। इसके बाद में आप आ जाइए सुतकांगेडोर। सुतकांगेडोर में बस इतना लिखकर छोड़ दो, बलूचिस्तान में ये पड़ता है, ईरान को काट करके बलूचिस्तान लिख लो। यहां पे ईरान लिखा हुआ है, सुतकांगेडोर में ईरान लिखा है, उसको काट करके आप बलूचिस्तान कर लो और इसको लिख लो बलूचिस्तान, और यहीं पे लिख लो द्रास्क नदी के किनारे, द्रास्क, द्रास्क नदी के किनारे, द्रास्क नदी के किनारे, द्रास्क नदी के किनारे। अगला, और इसमें कुछ नहीं लिखाना है ना कोई हमारे काम का है। सुरकोटदा गुजरात में, जेपी जोशी 1964, जेपी जोशी 1964। और इसके आगे में एक चीज लिख लो, यहां से हमें घोड़े की अस्थियां प्राप्त हुई, बोन्स ऑफ हॉर्सेस, घोड़े की अस्थियां प्राप्त हुई।
घोड़े की अस्थियां। बनावली जो है वो सरस्वती नदी के किनारे, आज तो सरस्वती नदी विलुप्त हो चुकी है, एक जमाने में माना जाता है कि सरस्वती नदी हुआ करती थी। बनावली के बारे में लिखो, बनावली के बारे में लिखो, आर एस बिष्ट के द्वारा इसकी 1974 में खोज की गई। आर एस बिष्ट के द्वारा, आर एस बिष्ट के द्वारा 1974 में इसकी खोज की गई।
सर बनावली पहले हो गया सर बाद में हो गया।
हाँ, धोलावीरा बाद में हुआ। बनावली आपने लिख लिया आर एस बिष्ट के द्वारा। यहां से जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है लिखो, यहां से प्री हड़प्पन कल्चर के साक्ष्य मिलते हैं, यानी हड़प्पा से पहले का इलाका, या ये हम कह सकते हैं कि हड़प्पा से भी पहले ये मौजूद था। लिखो evidence of both pre Harappan and Harappan culture. यहां से हड़प्पा और हड़प्पा पूर्व संस्कृति के साक्ष्य मिलते हैं। यहां से हड़प्पा और हड़प्पा से पूर्व संस्कृति के साक्ष्य मिलते हैं। Evidence of both pre Harappa and Harappan culture found here. और बनवाली किस जिले में पड़ता है? हिस-, हरियाणा के हिसार जिले में। ठीक है, अगला नाम है कोट दीजी। कोट दीजी ये आपका पड़ता है पाकिस्तान के सिंधु प्रांत में, पाकिस्तान के सिंधु प्रांत में सिंधु नदी के किनारे। और जो इसका सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है, यहां से चांदी के उपयोग के साक्ष्य मिलते हैं। एविडेंस ऑफ सिल्वर, सिल्वर, यहां से सिल्वर मेटल के साक्ष्य मिलते हैं। ये इसका सबसे पहला है। और इसके बारे में एक और शब्द कहा जाता है, सिंधु सभ्यता का अग्रदूत, पायनियर ऑफ इंडस सिविलाइजेशन भी इसी को कहा जाता है। लेकिन इससे ज्यादा जो चांदी के उपयोग का साक्ष्य है, इसका क्वेश्चन इस पे ज्यादा बनता है। अगला है मिताथल, ये हरियाणा के भिवानी जिले में पड़ता है। 1968 में सूरज भान ने इसकी खोज की। ये किसी नदी के किनारे नहीं है, माना जाता है कि ये कोई गांव हुआ करता होगा। क्या हुआ? मिताथल में आप लिखो, अ, अ, मिताथल कहां पे? हरियाणा के भिवानी जिले में। इसकी खोज में 1968 में सूरज भान के द्वारा। यहां से हमें मिली है तांबे की अंगूठी, तांबे की अंगूठी यहां से मिली है।
अगला नाम है आलमगीरपुर। आलमगीरपुर कहाँ है? हिंडन नदी के किनारे। हिंडन नदी के किनारे गाजियाबाद वाली, वही तो है मोस्ट पॉल्यूटेड रिवर। एक जमाना में तो ऐसा था कि हिंडन नदी के से पानी किसान अपने खेतों में लगाते थे, उससे जो सब्जियां उगती थी वो सब्जियां दिल्ली में बेचने के लिए आ जाते थे, खुद नहीं खाते थे, क्योंकि इतना ज्यादा उसका पानी प्रदूषित हो चुका था। जब जहर को बोएंगे, जहर खाएंगे तो जहर ही तो बिकेगा। आज आपने कभी सोचा कि पहले लोग बीमार कम पड़ते थे, अब बीमार क्यों ज्यादा पड़ते हैं? क्योंकि हमारे यहाँ पे जो बहुत सारा जो हम केमिकल पेस्टिसाइड का प्रयोग करते हैं खाने पीने में, तो कहीं ना कहीं तो उसका असर होगा ही होगा। यदि पंजाब के इलाके में बहुत ज्यादा लोगों ने हरित क्रांति का फायदा उठाया है तो उसका ड्रॉबैक भी रहा है कि पंजाब के इलाके में आपको कैंसर और तमाम प्रकार की बीमारियां ज्यादा मिलेंगी, क्योंकि खेती ही जहरीली हो चुकी। इसीलिए तो बार-बार कही जाती है कि हमें ऑर्गेनिक फार्मिंग करनी होगी। आज आप देखते हो कि यदि ऑर्गेनिक प्रोडक्ट वाली कोई चीज होती तो अपने आप ही महंगी बिकने लगती, कि नीम की पत्तियों को सड़ा करके खाद तैयार की जाए, ना कि वो केमिकल वाली खाद। आगे लिखो आलमगीरपुर हिंडन नदी किनारे। बाकी छोड़ दो, छोड़ इसलिए देना है क्योंकि यहां पर किसी व्यक्ति ने खोज नहीं की थी, पंजाब यूनिवर्सिटी की एक टीम आई थी, उसने यहां पे खुदाई कराई थी। अगला लिखो रंगपुर। रंगपुर जो है ये आपके गुजरात में भादर नदी के किनारे, रंगपुर भादर नदी के किनारे। यहां से हमें मिला है एविडेंस ऑफ राइस कल्टीवेशन, धान की खेती के साक्ष्य मिले, धान की खेती के साक्ष्य मिले। यहां से हमें धान की खेती के साक्ष्य मिले।
वो तो काली बंदा की भी मिल
कालीबंगा से भी मिले, तो जाहिर सी बात है जहां जहां होगा वहीं तो मिलेगा। धान की खेती के साक्ष्य मिले। कालीबंगा में हमने आपको वुडन प्लाऊ लिखाया था, हल, लकड़ी का हल लिखाया था, वहां पे ये सबसे बड़ी बात थी। और यहां पे धान की खेती के साक्ष्य। आगे लिखो हरियाणा। अगला नाम क्या है आपका? राखी गढ़ी। राखी गढ़ी भी इस पे काम अभी चल रहा है। हाँ, ये भी सरस्वती नदी के तट पर है। सरस्वती नदी आज क्या है? विलुप्त हो चुकी है, विलुप्त सरस्वती के नदी के तट पर। इसके बारे में लिखो second largest site of Indus valley civilization, यह सिंधु सभ्यता का दूसरा सबसे बड़ा स्थल है। पहली वाली जो है मोहनजोदारो है, जो पाकिस्तान में है। भारत के सेंस में देखोगे तो ये भारत की सबसे बड़ी साइट है और अभी यहाँ पे एक्सकेवेशन हो ही रहा है।
सर यहाँ मतलब वाइल्ड पे बड़ा बनाने का भी प्लान कर रहे हैं।
म्यूजियम म्यूजियम बनाने का जो प्लान बनाया जा रहा है वो तो अभी जो जल वाला है वो तो वहां पे बनाया जा रहा है, और यहाँ पे लोथल में बनाया जा रहा, और जो वो वाला म्यूजियम बनाया जाएगा मनुष्य वाला, क्योंकि यहां से राखी गढ़ी में एक महिला का कंकाल मिला, और इसके बारे में कहा जाता है कि पहले जो हमारे यहाँ पर अंग्रेजों ने आर्य और द्रविड़ की जो थ्योरी दी थी कि उत्तर में आर्य रहते हैं, दक्षिण में द्रविड़ रहते हैं, इसका मतलब है उत्तरी लोग बाहरी हैं और असली देश द्रविड़ों का है, तो द्रविड़ और आर्यों के बीच में झंझट बना रहे, इसीलिए ये अंग्रेजों का झगड़ा था। आज जाकर प्रूफ हो रहा है कि जो महिला का कंकाल वहां पे मिला था साढ़े तीन हजार साल पुराना, उस महिला के कंकाल के डीएनए से जब जांच की गई, कुछ उत्तर भारतीय लोगों का सैंपल लिया गया, कुछ दक्षिण भारतीय लोगों का, तो सैंपल काफी हद तक 99% मैच कर रहा। इसका मतलब है कि उत्तर भारत और दक्षिण भारत के लोगों का कोई ना कोई पूर्वज एक ही रहा होगा। और ये जो है अंग्रेजों ने जानबूझ करके डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी के तहत बांटने का प्रयास किया। कभी आपने गौर किया है कि हिंदी को राष्ट्रभाषा क्यों नहीं बन पाई? क्योंकि दक्षिण भारतीयों को लगता है कि ये तो सब बाहरी वाले हैं और इनकी भाषा भी लग गई, राष्ट्रभाषा बन गई, तो हमारी भाषाएं तो पिछड़ती चली जाएंगी। भारत ही ऐसा शायद है जहां पे कोई राष्ट्रभाषा ही नहीं है, और राजभाषाएं तो बहुत सारी हैं, राष्ट्रभाषा हमारी कोई है ही नहीं। लिखो, राखीगढ़ी में अमरेंद्र नाथ के द्वारा इसकी, इसका एक्सकेवेशन किया गया, अमरेंद्र नाथ के द्वारा। यहां पे क्या था? सिस्टमेटिक ड्रेनेज सिस्टम, बेहतर जल निकास प्रणाली। हाँ, राखीगढ़ी में सिस्टमेटिक ड्रेनेज सिस्टम, बेहतर जल निकास प्रणाली, बेहतर जल निकास प्रणाली। दाइमाबाद लिखो, गोदावरी नदी के किनारे। एक्चुअल में गोदावरी की एक सहायक नदी है प्रवरा, छोटी नदी है, बरसाती नदी है जो सूख जाती है। गोदावरी ब्रैकेट में लिख लेना प्रवरा नदी, गोदावरी नदी के किनारे, गोदावरी नदी के किनारे, ठीक है। लिखो 1958 में बीपी बोपार्डकर के द्वारा इसकी खोज की गई। 1958 में बीपी बोपार्डकर, बीपी बोपार्डकर के द्वारा इसकी खोज की गई। बीपी बोपार्डकर के द्वारा इसकी खोज की गई।
हम्म, अगला नाम लिखो आमरी। आमरी की खोज एनजी मजूमदार के द्वारा की गई 1953 में। NG Majumdar, NG Majumdar, NG Majumdar 1953, NG Majumdar के द्वारा की गई 1953। हाँ, पाकिस्तान में है, सिंधु नदी के किनारे, सिंधु नदी के किनारे। यहां पे हमें हिरण के साक्ष्य मिले, हिरण के साक्ष्य मिले। अगला नाम लिखो रोपड़। रोपड़ पंजाब में है, सतलज नदी के किनारे, सतलज नदी के किनारे यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा इसकी खोज की गई। यज्ञदत्त शर्मा। टाइम पीरियड की बात करें तो 1953-54 में किया गया, लेकिन यज्ञदत्त शर्मा से ही काम चल जाएगा। यज्ञदत्त शर्मा। यहां से क्या है, यहां पे यह माना गया है कि मनुष्यों की कब्र में कुत्ते के भी कंकाल मिले। इसका मतलब यह है कि जब भी कोई व्यक्ति मर जाता होगा तो उसका जो पालतू कुत्ता रहता होगा, कुत्ते को साथ में दफना दिया जाता होगा जिंदा रहते हुए। क्यों? क्योंकि कुत्ता वफादारी का प्रतीक है और कुत्ता हमेशा से वफादारी का प्रतीक रहा। ठीक है, आज भी कहते हैं जब कोई व्यक्ति किसी को कहता है कि वो हमारा वफादार है तो व्यक्ति गर्व से भर जाता है। <laughs> ठीक है, लेकिन असली नाम वफादारी का कर देंगे तो नहीं खुश होगा। इसका तो यह है कि यह वफादारी के तौर पर दोनों को साथ में दफनाया जाता था। आगे लिखो रो, रोजड़ी, रोजड़ी, रोजड़ी भी जो है आपका गुजरात में है, भादर नदी के किनारे, गुजरात में भादर नदी के किनारे। इसमें बस एक चीज का नाम लिखना है, यहां के मिट्टी के बर्तनों पर सिंधु लिपि के सिंबल प्राप्त हुए। हाँ, symbol of Indus script used in utensil, यानी बर्तनों पर, मिट्टी के बर्तनों पर सिंधु लिपि के चिन्ह प्राप्त हुए। सिंधु लिपि, इंडस स्क्रिप्ट, सिंधु लिपि का मतलब समझ रहे हैं? अरे हाँ, जो सिंधु सभ्यता में लिपि लिखी जाती थी उसी को कहा जाता था इंडस लिपि, इंडस स्क्रिप्ट। आपको पता होगा कि सिंधु लिपि में दो शब्द सबसे ज्यादा पाए गए हैं, एक यू आकार का चिन्ह, इस तरीके के सिंबल बहुत मिले हैं, और दूसरा फिश का जो चित्र है वो मिलता है।
अभी तक इसकी लिपि पढ़ी नहीं जा चुकी है, इसीलिए हम अनुमान लगा लगा करके बहुत सारी बातें कहते हैं। और जिस दिन इसकी लिपि पढ़ ली जाएगी उस दिन हमें और भी बहुत कुछ जानकारियां मिल जाएंगी। ठीक है, तो ये आपका क्या हो गया, सिंधु सभ्यता का। आगे आप आ जाओ, आगे सबसे पहला क्या है, विदेशी लेखक एवं साहित्य। ठीक है, तो इसमें से कुछ चीजें आपको आती होंगी, कुछ चीजें डिस्कशन हो जाएगा। सबसे पहला मेगस्थनीज। मेगस्थनीज कहां से आया था? ग्रीक से आया था, यूनान या ग्रीक। और मेगस्थनीज ने कौन सी किताब लिखी? इंडिका। अब हमारा क्वेश्चन यह है कि मेगस्थनीज ने इंडिका किताब में भारतीय समाज को कितनी कैटेगरी में बांटा? पांच कैटेगरी में, सात कैटेगरी में, नौ कैटेगरी में, बारह कैटेगरी में। सात कैटेगरी में। लिख लो, लिखो, मेगस्थनीज ने अपनी किताब इंडिका में भारतीय समाज को सात वर्गों में बांटा। Megasthenes divided Indian society into seven categories. Megasthenes divided Indian society into seven categories. दूसरा नाम क्या है? टॉलमी। टॉलमी कहां से आया था? इजिप्ट से आया था टॉलमी। और जब टॉलमी इजिप्ट से आया था तो इसकी किताब का नाम क्या है? टॉलमी की किताब का नाम क्या है? टॉलमी की किताब का नाम है ज्योग्राफिया। ज्योग्राफिया, इसकी किताब का नाम है ज्योग्राफिया। ज्योग्राफिया। तीसरा है प्लिनी। प्लिनी कहां का था? इटली का। प्लिनी है इटली का और इसकी किताब का नाम है नेचुरल हिस्ट्री। प्लिनी की किताब का नाम है नेचुरल हिस्ट्री। और जो चौथी बुक आपकी लिखी है पेरिप्लस ऑफ एरिथ्रियन सी, इस किताब का जो कोई लेखक है, इस लेखक का नाम कहीं नहीं हमें मिलता है। हमें मान लेते हैं कि कोई अननोन ग्रीक राइटर रहा होगा, अज्ञात यूनानी लेखक के द्वारा यह किताब लिखी गई। लेकिन हमें इससे पता क्या चलता है? देखो, भारत और रोमन साम्राज्य के बीच व्यापारिक संबंधों का पता चलता है। पेरिप्लस ऑफ एरिथ्रियन सी में लिखो, रोमन साम्राज्य एवं भारत के बीच व्यापार का वर्णन। Periplus of Erythraean Sea describes trade relation Bharat and Roman Empire. Trade relation with Bharat and Roman Empire.
अगला नाम है फाह्यान। फाह्यान कहां से आया था? चाइना से आया था। किसके शासनकाल में आया था? किसके समय में आया था फाह्यान? चंद्रगुप्त द्वितीय या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य कहो, ठीक है, लिखो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य या चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया। He came to India during the reign of Chandragupta द्वितीय या विक्रमादित्य, या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में भारत आया। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया, चाइना से आया था। इसकी किताब का नाम क्या है? इसकी किताब का नाम है फोकुकी। सीयूकी तो हेनसांग की थी, इसकी किताब का नाम है फोकुकी। फाह्यान किताब का नाम है फोकुकी। और एक एक पॉइंट और लिख लो, यह भारत में लगभग पंद्रह वर्ष तक रुका। He, he stayed in India approx fifteen year. यह भारत में लगभग पंद्रह वर्षों तक रुका। अगला नाम क्या है? ह्वेनसांग। ह्वेनसांग कहां से आया? चाइना से आया। किसके शासनकाल में आया? हर्षवर्धन के समय में। हर्षवर्धन के समय में आया। और इसकी किताब का नाम क्या है? सी यू की। इसकी किताब का नाम है सी यू की। सी यू की इसकी किताब का नाम है, ठीक है, सी यू की लिख देते हैं, सी यू की, सी यू की, सी यू की इसकी किताब का नाम है। और एक चीज और लिख लो, इसे तीर्थ यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है। Harshavardhana is considered as, is also considered as prince of pilgrims, prince of pilgrims. हाँ, ह्वेनसांग को, ह्वेनसांग को तीर्थ यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है। फिर लिखो, इसने नालंदा विश्वविद्यालय में अट्ठारह महीने पढ़ाई की। He studied in Nalanda approx eighteen months. इसने नालंदा विश्वविद्यालय में अट्ठारह महीने की पढ़ाई की। देखो, इसने नालंदा विश्वविद्यालय में अट्ठारह महीने की पढ़ाई की।
देखिए, जब भी हम नालंदा की बात करते हैं, हाँ नालंदा की जब भी बात करते हैं तो इसके लिए कहा जाता है, इसके लिए एक नाम होता है ऑक्सफोर्ड ऑफ द महायान। जैसे हीनयान और महायान बौद्ध धर्म के दो सेक्ट हैं, उनमें से महायान बौद्धिज्म के लिए यह यूनिवर्सिटी थी। यह यूनिवर्सिटी जो है कुमार गुप्त के शासनकाल में स्टेब्लिश की गई थी। आगे चल करके कहा जाता है कि इसका सिस्टम यह था कि इसमें दस हजार स्टूडेंट पढ़ते थे और उन दस हजार स्टूडेंट को पढ़ाने के लिए दो हजार टीचर हुआ करते थे। यानी स्टूडेंट और टीचर का रेशियो जो था पांच स्टूडेंट पर एक टीचर था। और आज हमारे यहाँ पर नई शिक्षा नीति लागू है, उसमें कहा जाता है कि पैंतीस बच्चों पर एक टीचर होना चाहिए, वो हमारे पास नहीं है, जबकि उस समय पांच बच्चों पर एक टीचर हुआ करता था। जो भी बच्चा यहाँ पर एडमिशन लेता था तो एडमिशन लेने के बाद में उसका रहना खाना पूरा फ्री होता था। यानी बोर्डिंग स्कूल जैसा था कि एक बार बच्चे ने एडमिशन ले लिया तो इसका रहना खाना सब फ्री हो गया, क्योंकि आसपास के जो राजा महाराजा होते थे वो इस यूनिवर्सिटी को पैसा देते थे और ये यूनिवर्सिटी अपना जो है इसी तरीके से पूरा प्रशासन चलाया करती थी। इस यूनिवर्सिटी की लोकप्रियता का अंदाजा इसी बात से लगा सकते हैं कि इसमें पढ़ने वाले स्टूडेंट देश के तो होते ही थे और विदेश में से देखा जाए तो तिब्बत, चीन, कोरिया, तिब्बत, चीन, कोरिया, भूटान, श्रीलंका, इन सब जगहों से पढ़ने के लिए स्टूडेंट आया करते थे। इसकी लाइब्रेरी नौ मंजिला थी और नौ मंजिला लाइब्रेरी में पचास लाख किताबों का कलेक्शन था। और इसकी लाइब्रेरी के ठीक सामने रत्न रंजक, रत्न सागर और रत्नोदधि नाम के तीन बड़े-बड़े हॉल हुआ करते थे। वहीं पर बैठ करके बच्चे पढ़ाई किया करते थे। हर्षवर्धन ने भी अपने दो सौ गांवों की कुल इनकम को इस विश्वविद्यालय को दान में दे दिया। ये सारी चीजें इसकी चला करती थी। यहां पर बच्चे को पढ़ने के लिए जब एडमिशन लेने आता था तो उसका भी एंट्रेंस एग्जाम होता था और एंट्रेंस एग्जाम में बौद्ध धर्म से जुड़े हुए बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते थे और जब वो उनका जवाब दे देता था तब उसका एडमिशन यहाँ पे कराया जाता था। ये जो सारी बातें हैं, इन सारी बातों का वर्णन हमें ह्वेनसांग की किताब सीयूकी में मिलता है, क्योंकि खुद इसने यहाँ पर अट्ठारह महीने पढ़ाई की। तो इससे बेहतर प्रमाणित और क्या हो सकता। इसके अलावा जब हर्षवर्धन, जिस समय हर्षवर्धन का शासन चल रहा था उसी समय यहाँ पे ही आया था। तो ह्वेनसांग किसके समय में आया था? हर्षवर्धन के शासनकाल में। ये लिख लिया। और आपको ये भी बता दें कि टोटल बौद्ध संगीतियां हुई हैं चार, लेकिन हर्षवर्धन के समय में एक पांचवी बौद्ध संगीति हुई थी और उसका चेयरमैन इसी ह्वेनसांग को बनाया गया था। ह्वेनसांग को तीर्थयात्रियों का राजकुमार इसलिए कहते हैं कि मात्र सोलह साल की उम्र में ये चीन से चल पड़ा और चीन से तिब्बत होते हुए और आपका जो ये बोलन पास है, बोलन खैबर दर्रा जो होता है, वहां से होता हुआ अफगानिस्तान होते हुए आया था। और इसके साथ में सत्रह सौ लोग थे, जिसमें से ग्यारह बारह सौ लोग तो रास्ते में ही लौट गए, तीन चार सौ लोग रास्ते में मर गए, केवल दो ढाई सौ बच्चे ही लोग जो थे वो यहां तक पहुंच पाए थे।
क्या ये साहस की बात है ना कि वहां पे दिक्कत क्या होती है कि कहीं पर सैकड़ों किलोमीटर तक बर्फ ही बर्फ है, कहीं पर रेत ही रेत है, खाना पीना, बीमार होना, यदि आप बीमार हो गए रास्ते में क्या इलाज है, तो भगवान के भरोसे है। अब ये बच गया तो ठीक है, नहीं होता तो इनका भी खेल खत्म हो जाता। अगला क्या है, इत्सिंग। लिखो इत्सिंग के बारे में, यह भी चीन से आने वाला यात्री था। हाँ, 673 में भारत आया। सोचो 671 में चला था और 673 में दो साल तो रास्ते में लग गए। 673 में ये भारत पहुंचा। आपको बताएं कि जिस समय इत्सिंग आया था उस समय भारत में कोई एक सेंट्रल पावर नहीं था, तमाम छोटे छोटे राज्य थे। उसी समय कामरूप जिले में गया। कामरूप जब हम कहते हैं तो बंगाल का एक इलाका है कामरूप, और उस कामरूप में, हाँ असम में, असम में कामरूप जो जगह है असम, उसका कुछ इलाका तो बांग्लादेश में भी चला गया कामरूप का। और ये जो सिलहट वगैरह थे ये सब इलाके कामरूप में ही आते हैं। वहीं पर भास्कर वर्मन नाम का एक राजा था, उसके शासनकाल में ये कामरूप में पहुंचा। और कहते हैं कि जब ये यहां से वापस गया था तो अपने साथ में बहुत सारी बौद्ध धर्म की किताबें ले गया था, और बाद में उन किताबों का वहां पर चीनी भाषा में अनुवाद कराया गया, ट्रांसलेशन कराया गया। अगला नाम है अल बरूनी। अल बरूनी कहां से आया था बताएं? ऑप्शन आपके सामने है, इराक, ईरान, फारस, उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान से आया था। मोहम्मद गोरी नहीं, महमूद गजनवी के टाइम, ठीक है। ये कहां से आया था? उज्बेकिस्तान से। उस समय के हिसाब से देखोगे तो सेंट्रल एशिया का पार्ट था, ठीक है। उज्बेकिस्तान से किसके साथ में आया? महमूद गजनवी के साथ। जो महमूद गजनवी ने भारत पर आक्रमण किए हैं, सत्रह आक्रमण किए हैं महमूद गजनवी ने, जो कुछ छूट गया, महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। महमूद गजनवी जो है आक्रमणकारी जो था, लुटेरा, तो महमूद, हाँ, जिसने बहुत सारे टेम्पल्स को तोड़ दिया था। सत्रह आक्रमण में सोमनाथ को तोड़ा ही था। सोमनाथ के पहले 1018 में इसने मथुरा पे अटैक किया और मथुरा के 3000 मंदिरों को तोड़ दिया। मथुरा में, मथुरा को उस जमाने में सिटी ऑफ टेम्पल्स, मंदिरों की नगरी कहा जाता था। 3000 मंदिरों को तोड़ा और उन मंदिरों को बचाने के लिए उस जमाने में नागा साधु जो होते थे, नॉर्मल नागा साधु आपको नहीं दिखाई देंगे, वो केवल कुंभ के मेला में या कोई बड़े अवसर पर दिखाई देते हैं। कहते हैं कि 50 से 60 हजार नागा साधु आ गए थे और उन्होंने इनकी सेना से मुकाबला किया और नागा साधुओं का इतना कत्ल किया गया कि उनके खून से यमुना नदी का पानी लाल हो गया था। और इस सारी चीजों का वर्णन अल बरूनी ने अपनी किताब में लिखा। और कहा जाता है कि ये सिर्फ यहां पर लूटमार ही इसने नहीं की थी, यहां से बहुत सी महिलाओं को कैद करके, पकड़ करके, रस्सियों में बांधकर अफगानिस्तान भी ले गए थे। सत्रह आक्रमण के दौरान में लाखों महिलाओं को लेकर गए थे।
और वहां पर दुख्तरे हिंदुस्तान दो दिनारी नाम की एक मीनार है, उसी मीनार के पास में दो दो सोने के सिक्कों में उन भारतीय महिलाओं को नीलाम कर दिया गया। तो ना सिर्फ इसने मंदिरों को लूटा, ना सिर्फ मूर्तियां तोड़ी, बल्कि उसने यहाँ की बहुत सी औरतों को भी अगवा करके वहां पे बेचा था। तो ये क्या थी, एक विचारधारा ही तो थी। जैसे आपने अभी देखा आजकल भी ऐसा ही चल रहा, हमास के आतंकवादी गए दूसरे देश में और वहां से औरतों को बंधक बना लिए। तो ये हमारा सिर्फ ये कहना है कि जब भी कोई लड़ाई होती, लड़ाई तो आमने सामने की होनी चाहिए, मानवीय ढाल बनाना ये कहीं से भी सही नहीं, नहीं हो सकता है। खैर, यहां पर एक चीज और हम कहना चाहेंगे कि सोमनाथ मंदिर के बारे में कहा जाता है कि सोमनाथ मंदिर में इतना सोना लगा हुआ था कि दिन के समय जब सूरज की किरणें सोमनाथ पर पड़ती थी तो आंखें चौंधिया जाती थी, इतना वो चमकता था। और उस सारे सोने को तोड़ करके और शिवलिंग को भी तोड़ दिया गया, और शिवलिंग का एक बहुत बड़ा सा पत्थर का टुकड़ा अपने साथ में वो गजनी लेकर चला गया, और गजनी में अपने महल के मेन गेट पर उस पत्थर के टुकड़े को रखवा दिया ताकि जब लोग वहां से निकले तो उस पर पैर रखकर निकले। चूंकि इस्लाम में मूर्ति पूजा हराम था, इसीलिए मूर्तियों को तोड़ करके इसने अपने आप को बुत सिकन, बुत सिकन का मतलब होता है डिस्ट्रॉयर ऑफ स्टैचूज या आइडोल्स, मूर्तियों को जो तोड़ने वाला है, मूर्ति भंजक जो है वही कहलाता है बुत सिकन। और इस तरीके से गजनवी ने, क्योंकि गजनवी भारत के इतिहास के लिए भले ही विलन है, लेकिन गजनवी चाहता था कि आने वाली जो उनकी पीढ़ियां हैं वो उसको हीरो के तौर पर याद रखें, इसीलिए अपने साथ में ये अलबरूनी को लेकर आया था। और अलबरूनी ने इनके कई सारे, अलबरूनी की किताब का नाम है तहकीक हिंद। अलबरूनी किताब का नाम क्या है? तहकीक हिंद। इसी का दूसरा नाम है किताब उल हिंद, किताबुल हिंद, इसी का नाम है क्या? किताबुल हिंद। ठीक है, ये आपकी हो गई। और, अ, किसके साथ आया था? महमूद गजनवी के साथ में आया था, ये तो लिख लिया। और यहीं पे लिख लो, महमूद गजनवी ने 1026 में सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया। Ghaznavi invaded Somnath temple in 1026 AD. सबसे 25 के दिसंबर में आया था, लेकिन 26 में प्रॉपर हुआ था, इसलिए किताबों में मिलता है 1025-26, और एक नाम आएगा तो 26 लगाएंगे। ठीक है, 1026 में इसने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था। और आज के दौर में यदि आप गूगल पर फोटो देखेंगे गजनी की, तो गजनी में मिट्टी के घर बने हुए, ठीक है, यानी गजनी का अस्तित्व मिट ही गया अफगानिस्तान में, और सोमनाथ का मंदिर पहले से और ज्यादा भव्य बन गया। लेकिन जिस समय इसीलिए लूट का पैसा ज्यादा बचता नहीं है। ये यहां से लूट कर गए और आगे चल करके गोरी एम्पायर का अलाउद्दीन हुसैन गया, उसने गजनी शहर को लूट लिया। इन्होंने भारत को लूट करके जो पैसा इकट्ठा किए उसको अलाउद्दीन हुसैन जो गजनी के पिताजी थे उन्होंने उसको लूट, लूट लिया। अलाउद्दीन हुसैन का एक देखिए पहले होता क्या था, ये जब शुरुआत में इस्लामिक कल्चर की शुरुआत हुई थी तो वहां पे सब कबीला हुआ करते थे, अलग अलग कबीला। इन कबीलों में ही आपस में दुश्मनी रहती थी। जैसे आज भी आप देखोगे ईरान सऊदी अरब के बीच में लड़ाई, तुर्की सऊदी अरब के बीच में लड़ाई, ये आपस में लड़ते रहते हैं। तो उसी दौरान में ऐसा हुआ था कि गजनी में जब मोहम्मद गोरी मर गया, महमूद गजनवी मर गया, तो एक गोरी एम्पायर का व्यक्ति था, गोरी साम्राज्य का, गोरी साम्राज्य के थे अलाउद्दीन हुसैन। वो गजनी में गए और पूरे गजनी में गजनी में आग लगा दी, गजनी को जला डाला। और गजनी को जलाने के बाद में एक उपाधि धारण की, the world burner, विश्वदाहक, जगत को जला देने वाला, और गजनी को बर्बाद कर दिया। उसी के बाद में आगे मोहम्मद गोरी आए। अगला देखो तीर्थंकर, लिस्ट ऑफ तीर्थंकर। तीर्थंकर कौन होते हैं? जैनों के जो सर्वोच्च गुरु होते हैं उनको हम कहते हैं तीर्थंकर, ठीक है। और तीर्थंकरों की खास बात यह होती है कि 24 तीर्थंकर हुए हैं, 24 तीर्थंकर के बाद में कोई तीर्थंकर नहीं आया। तो इसमें पूछा गया कि कौन सा तीर्थंकर है। सबसे पहले तो आप जान लो ऋषभदेव कौन से पहले वाले तीर्थंकर, पहले तीर्थंकर हैं। इनका प्रतीक क्या है? बैल, बुल। अब बैल कहना अच्छा नहीं लगता तो वृषभ कह देते हैं, है बैल ही, ठीक है। जैसे किसी को गधा गधा कहना हो तो अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन किसी को बैसाख नंदन कह दिया जाए तो अच्छा लगे। <laughs> वैशाख नंदन का मतलब गधा होता है, ठीक है। ठीक वैसे ही कुत्ते को कुत्ता कहना अच्छा नहीं लगेगा। <laughs> आगे लिखो बुल, और इनका लिखा निर्वाण प्राप्ति स्थल। आपको पता है कि जैनों में संथारा की पद्धति अपनाई जाती है। संथारा नाम सुना है? नहीं सुना तो बता रहे हैं। एक शब्द होता है संथारा, इसी को हम कहते हैं संलेखना, इसी को हम कहते हैं कायाक्लेश, इसी को कहते हैं इनकी मृत्यु हो जाना, निर्वाण, निर्वाण प्राप्त स्थल, ठीक है। निर्वाण यानी मृत्यु को प्राप्त कर लेना।
तो संथारा में क्या होता है कि जब व्यक्ति अपने जीवन के सारे काम निपटा लेता है तो अपना घर बार सब कुछ छोड़ करके जंगल में चला गया, एकांत में चला गया। और एकांत में जाकर के कुछ दिनों तक वो क्या करेगा, जैसे रोज खाना खाता है तो दो दो दिन पर एक एक बार खाना खाए, चार चार दिन पर एक बार खाना खाए, आठ आठ दिन पर एक बार खाना खाए। खाना जब वो नहीं खाएगा धीरे धीरे कमजोर हो जाएगा, फिर वो पानी पीना कम कर दे, और धीरे धीरे जब पानी पीना भी कम कर देगा फिर बहुत ही कमजोर हो जाएगा। और एक समय ऐसा आए कि वो पानी पीना भी बंद कर दे और किसी पेड़ के नीचे या किसी चट्टान के ऊपर में जाकर के ध्यान लगाकर बैठ जाए और सांस लेना भी बंद कर दे। अपने शरीर को तड़पा तड़पा करके काया क्लेश, काया को कष्ट दे दे करके अपने आप को खत्म कर देना, स्टारवेशन की प्रक्रिया से भूखे रह करके, इसी को हम कहते हैं संथारा या संलेखना। ये जैनों की एक परंपरा का पार्ट है कि जितना हम इस शरीर को कष्ट देंगे उतना ही ज्यादा हमारी आत्मा की प्योरिटी होगी, ऐसा इनका मानना है। चंद्रगुप्त मौर्य ने भी इसी संथारा से गए थे और जितने भी ये चौबीस तीर्थंकर हैं ये लोग भी इसी से गए थे, ठीक है। और आज भी ऐसे कई हैं, जैसे एक जानवर होता है बंदर, आपने कभी किसी बंदर की डेड बॉडी नहीं देखी होगी। बंदर को भी पता रहता है कि हमारी मौत आने वाली है, तो कहते हैं कि बंदर जो है अपने मरने के सात आठ दिन पहले किसी एकांत जगह पर चला जाता और वहीं पर खाना पीना बिल्कुल वो बंद कर देता। वहीं पर ऐसी जगह पर जाता है कि जब वो मर जाता है तो तमाम प्रकार के चींटी कीड़े मकोड़े सब उसकी डेड बॉडी को खत्म कर देते हैं। इसलिए आपको कहीं बंदर नहीं दिखाई देता, बंदर की डेड बॉडी आपको मरी हुई कभी नहीं दिखेगी। इस तरीके से वो खत्म कर देते अपने आप को। वो एक अलग मैटर है, वो तो एक दुर्घटना तो कहीं भी हो सकती है। <laughs>
वायरस है।
है?
वायरस है।
हाँ हाँ, हो सकता है, ये भी हो सकता है, ठीक है, उसके हम एग्जैक्ट नहीं बता सकते हैं, लेकिन मोटे तौर पर जो है ऐसा कहा जाता है। आगे देखो, तो इनको कहां मिला था निर्वाण प्राप्ति स्थल? इनको हुआ था माउंट कैलाश। और आपको जानकर हैरानी होगी कि जो कैलाश मानसरोवर है 1962 के पहले तक भारत का पोर्शन में था, अब तिब्बत में चला गया। 1962 में हार गए हम, हारने के बाद में चला गया, वरना तभी आज हमें चीन से परमिशन लेनी पड़ती है। अब चीन से परमिशन ना लेकर के हमने क्या किया है कि हिमाचल प्रदेश में ही एक सेंटर बना दिया है, उत्तराखंड में, उत्तराखंड में बनाया गया, वहां से डायरेक्ट हम दूरबीन से देख सकते हैं। कैलाश मानसरोवर अब जाने की कोई जरूरत नहीं, कैलाश पॉइंट हमने यहीं पे बना दिया। आगे लिखो माउंट, इनको निर्माण कहां मिला? माउंट कैलाश पे। दूसरा नाम है अजीतनाथ। अजीतनाथ जो है दूसरे तीर्थंकर थे। इन, इनका सिंबल है एलिफेंट। और इनको कहां पे मिला है? सम्मेद शिखर। कहां है सम्मेद शिखर? झारखंड में है। झारखंड में एक पहाड़ी है पारसनाथ पहाड़ी, सम्मेद शिखर। देखो ये झारखंड में देखो कितनी ऊंची पहाड़ी है। इसी पहाड़ी पर जैनों के कई तीर्थंकर, चाहे पार्श्वनाथ हो और चाहे दूसरे वाले हों, ये इसी जगह पर गए और वहीं पर जाकर अपने प्राणों का अंत कर लिया। इसमें खास बात है, या तो आप किसी पेड़ पर जाकर अपने प्राणों का अंत करें या किसी पहाड़ी पर, यानी एकांत में जाएं, ताकि आपके मरने के बाद में चील कौवे गिद्ध आकर के खा जाए और उनकी भी पार्टी हो जाए, डिस्टर्बेंस भी उनको ना हो कोई। आज भी जो बहुत ही इनके जो बड़े बड़े मठाधीश टाइप के लोग होते हैं वो कर लेते हैं। हाँ, अगला लिखो, तीसरा, अगला नाम है नेमीनाथ, और नेमीनाथ का दूसरा नाम है अरिष्ट नेमी। इनका दूसरा नाम है अरिष्ट नेमी। पहले जहां पे आपने नेमीनाथ लिखा है वहीं पर इनका दूसरा नाम लिख लो अरिष्ट नेमी। कौन से नंबर के तीर्थंकर हैं ये? ट्वेंटी सेकेंड, बाईसवें नंबर के हैं। क्या बात है, बड़ा कॉन्फिडेंस से बोलते हैं। गलत बात भी कॉन्फिडेंस है।
लगना नहीं चाहिए ना सर सामने वाले।
<laughs> ठीक है, नेमीनाथ ट्वेंटी सेकंड वाले हैं। इनका जो प्रतीक चिन्ह है नेमीनाथ का वो है शंख, क्रोंच जिसको बोलते हैं, शंख या सेल भी कह सकते हैं शंख को।
ये सर जो बजाते हैं।
हाँ वही वाला। और इनको मिला था, निर्माण हुआ था गिरनार पहाड़ी पर। गिरनार पहाड़ी कहाँ है? गुजरात में है। और सम्मेद शिखर कहाँ लिखा आपने? झारखंड में। सम्मेद शिखर झारखंड में, गिरनार पहाड़ी गुजरात। अगला लिखो पारसनाथ। अगला कौन सा नाम है? पार्श्वनाथ, तेईसवें। ये तेईसवें तीर्थंकर हैं। इनका प्रतीक चिन्ह है स्नेक, सांप। हाँ, इनका प्रतीक चिन्ह है सांप। और इनका जो निर्वाण स्थल है वो है आपका सम्मेद शिखर झारखंड, सम्मेद शिखर झारखंड। और उसके बाद में आपका कौन सा है? महावीर स्वामी। ये चौबीसवें तीर्थंकर हैं, ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकर। और इनका जो निर्माण हुआ है वो हुआ है पावापुरी में। पावापुरी कहाँ है? बिहार में। पावापुरी बिहार में है, वो द्वारिकापुरी है गुजरात में। पुरी का मतलब होता है पवित्र शहर, जैसे जगन्नाथपुरी, हरिद्वारपुरी, पावापुरी। तो ये जैनों का सबसे पवित्र स्थल है।
सर सिंपल
सिंबल इनका लॉयन, शेर।
स्तंभ यही से उन्होंने लिया हुआ है, अशोक स्तंभ का
अशोक स्तंभ का नहीं, यहाँ से नहीं लिया गया, नहीं, अशोक स्तंभ का आइडिया यहाँ से नहीं लिया गया।
जो आइडिया है।
अशोक तो बौद्ध धर्म को मानते थे, जैन धर्म वाले हैं। अब यहाँ पे दो बातें हैं, दो बातें यहाँ पे आप आपसे पूछ लेते हैं कि क्या आपको यह पता है कि फोर मेन टीचिंग्स, चातुर्याम शिक्षा, चातुर्याम शिक्षा का नाम सुना है? पंच महाव्रत का नाम सुना है? नहीं सुना तो दो बातें लिख लो। आप क्या पूछने जा रहे थे?
सर वो सिंबल था ना जो शेर वाला, तीनों साइड से तीनों संविधान।
वो अलग मैटर है, तीन नहीं चार हैं, चार हैं, वो अलग मैटर। देखो यहां पर दो बातें हैं। एक शब्द होता है चातुर्याम शिक्षा, संस्कृत चातुर्याम शिक्षा, इसको हम कह सकते हैं four main teachings, four main teachings. और एक शब्द होता है पंच महाव्रत। जब हम चातुर्याम शिक्षा कहते हैं तो इसका मतलब है सत्य यानी ट्रुथ, अहिंसा यानी नॉन वायोलेंस, अस्तेय नॉन स्टीलिंग चोरी ना करना, और अपरिग्रह नॉन पजेशन आवश्यकता से अधिक वस्तुओं को संग्रह ना करना। ये चार शिक्षाएं हैं। सत्य का मतलब क्या है? झूठ ना बोलना। अहिंसा का मतलब है हिंसा ना करना, नॉन वायलेंस। अस्तेय का मतलब है चोरी ना करना। अपरिग्रह का मतलब है कि आवश्यकताओं से अधिक वस्तुओं को ना रखना। अंग्रेजी में हो जाएगा non possession, non stealing, non violence और ट्रुथ। आगे ये चार शिक्षाएं हैं और आगे चल करके इन्हीं शिक्षाओं में एक शब्द जोड़ा गया ब्रह्मचर्य, और जैसे इसको ब्रह्मचर्य सेलिबेसी बोल दिया गया तो ये बन गया पंचमहाव्रत। पंचमहाव्रत में चातुर्याम प्लस ब्रह्मचर्य को जोड़ दिया जाए तो बन जाता है पंचमहाव्रत, और पंचमहाव्रत से ब्रह्मचर्य को घटा दिया जाए तो बन जाता है चातुर्याम। चातुर्याम का विचार दिया है पार्श्वनाथ ने और पंचमहाव्रत का विचार दिया है महावीर स्वामी ने। दोनों का अंतर समझ में आया? आया नहीं आया? कितने लोगों को नहीं समझ में आया? चलिए दोबारा समझ लो। चातुर्याम शिक्षा का होता है चार शिक्षाएं, और ये चारों शिक्षाएं किसने दी? पार्श्वनाथ के द्वारा दी गई। इन्होंने कहा कि अपने भक्तों से कहा कि वो हमेशा सत्य बोले, हिंसा का पालन मतलब हिंसा ना करें, अहिंसा का पालन करें, चोरी ना करें और आवश्यकताओं से अधिक वस्तुओं को ना रखें। ये चार जो सलाहें दी, इन्हीं सलाह को हम कहते हैं चातुर्याम शिक्षा। और ये चातुर्याम शिक्षा चलती जा रही थी। इन्हीं चातुर्याम शिक्षा में एक नई शिक्षा जोड़ दी महावीर स्वामी ने। तो अब ये टोटल कितनी हो गई? पांच शिक्षाएं। तो ये बन गया पंच महाव्रत। चातुर्याम में एक जोड़ दोगे तो बन जाएगा पंच महाव्रत, पंच महाव्रत से एक शिक्षा को निकाल दोगे तो बन जाएगा चातुर्याम। ये विचार इन्होंने दिया, वो विचार उनका है। ठीक है, ऐसे लिख लो।
आपको बता दें कि भारत में जैन धर्म इतना लोकप्रिय क्यों नहीं हो पाया? क्योंकि ये बहुत ज्यादा त्याग तपस्या पे बल देता है, ये एक्सट्रीम लेवल की बात करता है। ये कहता है कि जो भी काम करो ऐसे काम करो कि अपने आप को उसी में डेडिकेट कर दो, मिटा दो अपनी हस्ती को कि गर मर्तबा चाहे कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। <laughs> इसका मतलब समझ आया? मतलब नहीं समझ आया होगा, अच्छा लगा होगा। मिटा दे अपनी हस्ती को कि गर मर्तबा चाहे। मर्तबा का मतलब होता है आपका लक्ष्य, जो आपका लक्ष्य है उसको पाने के लिए आप अपना डेडिकेशन डिवोशन के साथ में सौ परसेंट लगा दो। मिटा दे अपनी हस्ती को यानी आप अपने आप को लक्ष्य में समर्पित कर दो। मिटा दे अपनी हस्ती को गर मर्तबा चाहे, मर्तबा यानी लक्ष्य, कि दाना खाक में मिलकर, दाना यानी जब कोई हम फसल बोते हैं, जो कोई दाना बोया जाता है तो दाना पहले मिट्टी में क्या होता है, खत्म हो जाता है, कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है, बाद में उसमें से बहुत बड़ा पेड़ निकल आता है। ठीक वैसे ही, ठीक है, ये मोटिवेशन के लिए था। <laughs> इसी को विवेकानंद की भाषा में कहेंगे कि आप अपने जीवन में एक लक्ष्य का निर्धारण करें, उस लक्ष्य को पाने के लिए हंड्रेड परसेंट एनर्जी उस लक्ष्य में लगा दें, हर दिन उस लक्ष्य को पाने के लिए दौड़ लगाएं। दौड़ नहीं सकते हैं तो पैदल चलें, पैदल नहीं सकते हैं चल सकते हैं तो घिसट जाएं, लेकिन हर दिन आप और आपके लक्ष्य के बीच में थोड़ी थोड़ी दूरी कम होनी चाहिए, यानी प्रयास निरंतर करना जरूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बुद्धिज्म, बुद्धिज्म देखो, बुद्धिज्म में आपका क्या क्या लिया गया है? गौतम बुद्ध का जो जन्म है वो पांच सौ तिरसठ बीसी में हुआ है और इनकी मृत्यु चार सौ तिरासी बीसी में। पांच सौ तिरसठ बीसी में जन्म कहां पे हुआ है? लुम्बिनी में। लुम्बिनी कहां पे है? नेपाल में, नेपाल की तराई में। और चार सौ तिरासी में इनकी डेथ हुई, कहां पे हुई? कुशीनगर में। इनकी मृत्यु हुई, डेथ कुशीनगर में। कुशीनगर कहां पे है? यूपी में है। ठीक है,
बड़ा फर्क है सर इसमें निर्वाणा का मतलब ज्ञान होता है।
इसमें निर्वाण का मतलब ज्ञान होता है और उसमें निर्वाण का मतलब है गो टू पवेलियन हो गया। ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन दोनों में बहुत सारी सिमिलरिटीज भी हैं। अब देखो गौतम बुद्ध के बारे में जानकारी, तो जानकारी के तौर पर एक पांच मिनट की स्टोरी सुना देते हैं, उसके बाद में आगे बढ़ते हैं। जानकारी यह है कि जब गौतम बुद्ध का जन्म हुआ तो जन्म के, आप लोग शांत रहे, बातचीत ना करें थोड़ी देर के लिए।
जब गौतम बुद्ध का जन्म हुआ तो जन्म के कुछ समय के बाद में इनकी माता की डेथ हो गई। तो आगे चल करके इनकी मौसी प्रजापति गौतमी ने इनका पालन पोषण किया। लेकिन इनके पिताजी राजा थे। राजा को इस बात की चिंता थी कि पता नहीं बड़े होकर के हमारे बेटे का भविष्य क्या हो। इसीलिए उन्होंने अपने राज्य के बहुत सारे ज्योतिषियों को बुलाया और कहा कि सब लोग हमारे बेटे का भविष्य देखकर बताएं कि चीजें कैसी होगी बेहतर, या इसके भविष्य में क्या लिखा। तो वहां पर जो भी इनके राज्य के ज्योतिषी आए थे तो उनमें से कौंडिन्य नाम के व्यक्ति ने भविष्यवाणी की कि या तो बड़ा होकर ये बालक एक राजा बनेगा और या तो एक साधु बनेगा। तो राजा को यह डर था कि हमारा इकलौता बेटा ही ये साधु बन गया तो फिर हमारे राज्य को कौन संभालेगा। इसीलिए उन्होंने अपने बेटे के लिए एक अलग से उनका पालन पोषण इस तरीके से किया ताकि वो आम लोगों के संपर्क में आए ही नहीं, और उनके लिए एक अलग से महल बनवा दिया गया। उसी महल में सारी सुख सुविधाओं की चीजें रख दी गई। इनके एक इशारे पर सैकड़ों नौकर वहां पे मौजूद थे। और धीरे धीरे आगे चल करके जब ये 16 साल के हुए तो 16 साल की उम्र में इनका विवाह यशोधरा नाम की लड़की से करा दिया गया। 18 साल की उम्र में एक बच्चे के पिता बन गए, नाम था राहुल, सुना ही होगा। तो <laughs> तो मतलब यह है कि पूरा परिवार आराम से चल रहा था, कोई दिक्कत नहीं। धीरे धीरे 28-29 साल की उम्र तक जब आपके आसपास में बहुत सारी भौतिक चीजें होती हैं तो एक समय के बाद में आपका उनसे मोह भंग होने लगता है। ठीक वैसे ही इनको हुआ। इनको ये लग रहा था कि बाहर क्या है, बाहर क्या है, बाहर की दुनिया तो हमें पता ही नहीं। एक दिन इन्होंने अपने सारथी से कहा कि चलो कहीं घूम कर आते हैं। और जब ये अपने सारथी के साथ में घूमने के लिए गए तो 29 साल की उम्र में इन्होंने एक बार, पहली बार ऐसा हुआ कि इन्होंने अपने जीवन में चार दृश्य देखे। और जो चार दृश्य देखे उन्हीं दृश्यों को कहा जाता है four main sights, four main sights of Gautam Buddha. पहला इन्होंने देखा एन ओल्ड मैन, एक बूढ़ा आदमी। इन्होंने अपने जीवन में कभी कोई बूढ़ा आदमी नहीं देखा था 30 साल की उम्र तक। और पहली बार जब अपने सारथी चन्ना के साथ में बाहर निकले तो उन्होंने देखा कि लगभग 100 साल, 105 साल के आसपास का कोई बूढ़ा व्यक्ति था। इतना बूढ़ा व्यक्ति था कि उसकी कमर झुक चुकी थी और धनुषाकार आकार में चलकर जा रहा था। बस देखकर लग रहा था बस तीर ही चढ़ने वाला है, पता नहीं कब चल जाए। <laughs> ठीक है, खाल लटकती हुई जा रही थी। उस व्यक्ति को देखकर इन्होंने अपने सारथी से पूछा कि ये कौन है? तो सारथी ने कहा कि यह एक बूढ़ा व्यक्ति है और एक उम्र के बाद में शरीर जब कमजोर हो जाता है तो ऐसा ही हो जाता। तो ये अपनी भी कल्पना करने लगे कि हम भी एक दिन ऐसे हो जाएंगे। दूसरे दिन, मतलब दूसरे, दूसरा दृश्य इनको क्या दिखाई दिया? एन सिक मैन, बीमार व्यक्ति। कोई बीमारी से कोई व्यक्ति बहुत रो रहा होगा, चीख रहा होगा, चिल्ला रहा होगा। तो इनके सारथी ने कहा कि ये व्यक्ति बीमार हो गया है और बीमारी कभी भी किसी को आ सकती है, बीमारी किसी को बता के नहीं आती है। तीसरा दृश्य इन्होंने देखा तीसरा दृश्य इन्होंने देखा, एक डेड बॉडी, एक मृत शरीर देखा और उसके पीछे बहुत से लोग शोक कर रहे थे, लोग रो रहे थे, गा रहे थे, चिल्ला रहे थे। तो इन्होंने अपने सारथी से पूछा ये कौन है, मतलब ये क्या हो गया? तो उनके सारथी ने कहा यही तो परम सत्य है, यही तो परम सत्य है, जिंदगी तो बेवफा है, एक दिन ठुकराएगी। <laughs> मतलब ये है कि जि... <laughs> जिंदगी तो बेवफा है, एक दिन ठुकराएगी, मौत तो महबूबा है, अपने साथ लेकर जाएगी। <laughs> सवाल यहां पर यह है कि डेड बॉडी को देखा और डेड बॉडी को देख करके इनके मन में आया कि, यानी उसने कहा कि एक दिन ये जीवन की सच्चाई है, एक ना एक दिन सभी को मरना ही मरना है। अगला और आगे बढ़े तो इनको एक साधु मिला, सन्यासी मिला, मॉन्क। और जब वो साधु सन्यासी मिला तो देखा कि उस साधु के पास में कुछ भी नहीं है, एक झोला अपना टांगे हुए है, हाथ में एक लोहे का चिमटा है, लोहे को चिमटा बजाते हुए जा रहा है, भक्ति भाव में डूबा हुआ, और उसके नाम पर प्रॉपर्टी के नाम पर कुछ भी नहीं। तो उनके सारथी चन्ना ने कहा कि इसके पास में कुछ भी नहीं बचा और इसने माया मोह का परित्याग कर दिया है, प्रॉपर्टी के नाम पे कुछ भी नहीं है, फिर भी ये काफी खुश है। अब ये चार दृश्य इन्होंने देख लिए और इन चारों दृश्यों को देखने के बाद में इनके मन में तमाम प्रकार के सवाल उठने लगे। और चूंकि जहां पे रह रहे हैं उनको बताने वाला तो कोई है नहीं, और जब बताने वाला कोई है नहीं है तो ये परेशान होना उनको स्वाभाविक ही है। कई बार क्या होता होगा कि रात में सोते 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 इनकी नींद खुल जाती होगी, उठ के बैठ जाते होंगे। हो सकता है कि कई बार इनकी पत्नी भी कह देती होगी, क्यों राहुल के पापा क्यों उठ के बैठ गए, क्या बात है। अब उनको क्या पता कि ये क्यों उठ के बैठ गए। हाँ हाँ। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि अब इनको भी पता कि इसको भी कुछ नहीं पता होगा तो बताएं क्या, तो कहते होंगे कुछ नहीं, फिर सो जाते होंगे। लेकिन जब बेचैनी इनको बहुत ज्यादा बढ़ने लगी तो एक दिन अचानक रात में बारह बजे उठे और अपने सारथी से कहा कि घोड़ा तैयार करो, रथ तैयार करो, और निकलते हैं यहां से। और अपनी पत्नी और अपने बच्चों को सोता हुआ छोड़ करके जंगल की ओर चले गए। पाटलिपुत्र के आसपास में जब गए तो उन्होंने अपने सारथी को वापस कर दिया और कहा हमारे पीछे कोई हमें ढूंढने ना आए और हम कुछ दिनों के बाद में दोबारा वापस आ जाएंगे। रास्ते में कुछ सांख्य दार्शनिक रुद्रक रामपुत्र जैसे और आलार कलाम जैसे लोग उनको मिले, उनसे कुछ बातचीत हुई, लेकिन इनके बहुत सारे सवालों का जवाब वो भी नहीं दे पा रहे थे। ऐसी कंडीशन में कहा जाता है कि इनको यह सलाह दी गई कि आप खुल में, में जाकर सेल्फ मेडिटेशन करें, और सेल्फ मेडिटेशन करने के लिए आप चले जाएं गया के पास में और वहां पर निरंजना नदी बह रही है, वहीं पर ध्यान लगाएं।
और कहा जाता है धीरे धीरे निरंजना नदी के किनारे पहुंच गए और वहीं पर लगातार इन्होंने 48 दिनों का मेडिटेशन किया और 49 डेज पर इनको ज्ञान प्राप्त हो गया। घर से निकले थे 29 साल की उम्र में, घर पहुंचे 35 साल में, टोटल 6 साल इन्होंने बाहर बिताए, लेकिन लगातार जो उनका मेडिटेशन हुआ है वो लगभग 49 डेज का हुआ था। और जैसे इनको ज्ञान मिला तो ज्ञान को कहा गया निर्वाण। निर्वाण का मतलब है सुप्रीम नॉलेज। और जब ज्ञान इतना मिल गया तो ज्ञान तो अंदर से कुलाचे मार रहा था कि ज्ञान किसको बांटे किसको बांटे। और जब कोई मिला नहीं तो सीधा वहां से चलते चलते आ गए सारनाथ, जो बनारस के पास में है। और सारनाथ के गुरुकुल में पढ़ने वाले चार पांच शिष्यों, पांच शिष्यों को बैठाल करके इन्होंने एक उपदेश दिया। उसी उपदेश को हम कहते हैं धर्म चक्र प्रवर्तन, जो पहली बार इन्होंने सारनाथ में दिया था। और उसके बाद में, उसके बाद में देखा जाए तो इनके पॉपुलर, इनकी पॉपुलैरिटी बढ़ती चली गई। और जब पॉपुलैरिटी बढ़ती चली गई तो दूर दूर से लोग इनके विचारों को सुनने के लिए आया करते थे। उस समय के कई राजा महाराजा इनके शिष्य बन गए। श्रावस्ती के राजा प्रसेनजित ने स्पेशली इनको अपने राज्य में बुलाया और कहा कि आप हमारी जनता को घूम घूम करके उपदेश दो। ये अहिंसा की बातें करते थे, समानता की बातें करते थे। तो जो उस समय का वैश्य वर्ग था, जिसके पास में सबसे ज्यादा पैसा भी था, उसने इनके लिए बहुत सारे प्रयास किए और जगह जगह पर उसका इंतजाम कराया गया और इनके वहां पर स्पीचेज हुआ करने लगे। ये लोगों को बहुत अच्छे मतलब जो है सोल्यूशन बताया करते थे। कहते हैं कि बुद्ध की बातों को यदि उस समय भी मान लिया जाए, उस समय जो लोग मानते थे वो उनको मान लें तो लोगों को समस्या ही नहीं होगी। जैसे बुद्ध क्या कहते हैं, बुद्ध ने एक सिद्धांत दिया, चार आर्य सत्य। नाम सुना है? चार आर्य सत्य। चार आर्य सत्य में ये कहते हैं सर्वम दुखम, life is full of sorrow, जीवन दुखों से भरा है। एक्चुअल में जो सुख है, सुख तो केवल क्षणिक मात्र के लिए होता है, वास्तविकता तो केवल दुख ही है। जैसे आप एक सुख की तलाश में बैठे हैं कि हमारी नौकरी लगेगी, सरकारी नौकरी लगेगी, वो आपका सुख है। उस सुख को पाने के लिए जो भी आप प्रयास कर रहे हैं कि कभी नींद है लग रही है फिर भी उठ के बैठ के पढ़ते हैं, मौसम अच्छा नहीं है तो भी आप पढ़ने के लिए चले जा रहे हैं, ना चाहते हुए भी कभी कभी पढ़ाई करनी पड़ती, तो वो सुख जब मिलेगा, लेकिन उस सुख के लिए मेहनत तो अभी से करनी पड़ रही। और जिस दिन वो मिल जाएगा तो दो चार पांच दिन तो नौकरी का आप खुशी मनाएंगे, लेकिन उसके बाद में अगली समस्या शुरू हो जाएगी कि दूसरे शहर में जाना है, दूसरी जगह पे व्यवस्था करनी है। फिर अगला टारगेट सेट कर देंगे कि भविष्य में हमारा पति या पत्नी कौन होगा, उसकी सर्च तलाश करना शुरू हो जाएगा। फिर उसके बाद में आगे बच्चे होंगे, बच्चे पढ़ाई लिखाई करेंगे नहीं करेंगे, शहर में मकान बनाना नहीं बनाना, यानी व्यक्ति के नए नए प्लान हमेशा बनते रहते हैं। सवाल सिर्फ ये है कि जीवन दुखों से भरा है, ये कहते हैं, और इसको हम नहीं प्रूव करें, इसको आप देखोगे तो ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स की रिपोर्ट भी तो आती है, जिसमें भारत का रैंक कितना आता है, 126 रैंक। कि भारत के लोग दुखी नहीं है, डिप्रेशन में जीने लगे। लोग अपने दुखों से कम दुखी हैं, दूसरों के सुखों से ज्यादा दुखी हैं।
और और इस दुख का कारण क्या है? उम्मीदें, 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 एक्सपेक्टेशन। ये कहते हैं कि desire is the root cause of sorrow, उम्मीद ही दुख का कारण है। अब जैसे आपका कोई बहुत अच्छा दोस्त है और आप उससे बाइक मांगने के लिए गए चार बार, चार बार उसने दे दिया, पांचवी बार मना कर दिया, तो आपको चार बार जो दिया था वो याद नहीं रहेगा, पांचवी बार मना किया वो याद रहेगा कि दोस्त दोस्त ना रहा, और ये सोच करके चले आए। शादी के पहले दो लोग मिलेंगे, एक दूसरे के सामने खूब वादे करेंगे, चाँद तारे फूल तोड़ने लाने की बात करेंगे, तेरे वास्ते फलक पर जाऊँगा, सोलह सत्रह भी लेकर आऊँगा सितारे। ठीक है। <laughs> सिंपल से मतलब क्या है कि दोनों के पास में खूब टाइम है, कौन कोई स्टैंप लिखकर तो देना नहीं है, वादे ही तो करने हैं, वादे तो तोड़ने के लिए होते ही हैं, वादे कर लेते हैं। और शादी के बाद में वही लोग जो हमेशा गुलदस्ता लिए घूमते रहते थे, वही बाद में फूल गोभी लेकर आते हैं, <laughs> कहते हैं बनाओ, हम भी खाते तुम भी खाओ। <laughs> फिर होती है लड़ाइयाँ। तो क्या था? उम्मीदें। किसी के साथ में आप कोई काम करते हैं और वो काम उम्मीद के साथ में करते हो, उम्मीद बाद में पूरी नहीं होती तो तकलीफ होती। यही गौतम बुद्ध कहते हैं। इसी को दूसरी भाषा में कहते हैं नेकी कर दरिया में डाल। तो बहुत सारी बातें इन्होंने बताते हैं। खैर, यहाँ पे गौतम बुद्ध के सिद्धांत दिए गए हैं चार, ठीक है, सम्यक समाधि, सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाकी, ये सब सारी बातें दी गई हैं। तो ये आपके सिद्धांत हैं। लिखो पहली संगीति, पहली बौद्ध संगीति लिखो, कब हुई थी पहली? चार सौ तिरासी बीसी में, फोर एट्टी थ्री में, फोर एट्टी थ्री बीसी में। कहां पे हुई? किस राजा के समय में हुई थी? पहली हुई थी राजगीर में, अजातशत्रु के समय। रॉयल सेक्टर में लिखो अजातशत्रु। चेयरमैन कौन थे? महाकश्यप। इसके चेयरमैन थे महाकश्यप। और रचना में लिख लो, वर्क में विनय पिटक की रचना हुई। विनय पिटक, सुत्त पिटक, विनय पिटक का नाम सुना है? विनय पिटक, सुत्त पिटक और विनय पिटक की रचना हुई। इसमें जो वर्क है सुत्त पिटक और विनय पिटक, सुत्त पिटक और विनय पिटक,
डिस्कस करा गया था।
ये दो किताबें आनंद और उपाली दो उनके शिष्य थे, उन्होंने किताबें लिखी थी। त्रिपिटक का मतलब होता तीन पिटारे, यानी गौतम बुद्ध की कहानियों के बारे में, और उन्होंने अपने अनुयायियों को क्या क्या दिया था कि क्या क्या करना होगा, क्या नहीं करना होगा। दूसरी बौद्ध संगीति तीन सौ तिरासी बीसी में, थ्री एट्टी थ्री में। दूसरी है थ्री एट्टी थ्री में। किस राजा के समय में हुआ? कालाशोक। कहां पे हुआ? वैशाली में। कालाशोक के समय वैशाली में हुआ। और इसके चेयरमैन थे सबाकामी।
सभा कामी। कार्य में कुछ ऐसा खास लिखा नहीं गया। तीसरा वाला लिखो, तीसरा वाला कब हुआ? तीसरे वाले में दो डेट है, एक है 247 बीसी और कहीं कहीं पे मिलता है 250 बीसी। 247, 250 दोनों आते हैं। एक बार क्वेश्चन आया था कि गौतम बुद्ध के 236, गौतम बुद्ध की मृत्यु के 236 साल के बाद हुआ था। तीसरा वाला बौद्ध संगीति 247 या 250 बीसी, कहां पे? पाटलिपुत्र में। किसके समय में? अशोक के समय में। अशोक के समय में हुआ, अशोक के समय में हुआ। और इसके चेयरमैन थे मोग्गलीपुत्र तिस्स, मोग्गलीपुत्र तिस्स, मोग्गलीपुत्र तिस्स। और चौथा लिख लो फर्स्ट सेंचुरी, मोग्गलीपुत्र तिस्स लिख लिया, इसके चेयरमैन थे। हाँ, तीस, तीसरे वाले में अभिधम्म पिटक लिखा गया, तीसरे वाले में अभिधम्म पिटक लिखा गया, अभिधम्म, अभिधम्म पिटक। और चौथा वाला जो हुआ है वो फर्स्ट सेंचुरी में हुआ है। पहला वाला जो चौथा वाला हुआ है वो आपका कहां पे हुआ? फर्स्ट सेंचुरी एडी। कहां पे हुआ है? कश्मीर के कुंडलवन में। चौथा वाला कहां पे? कश्मीर के कुंडलवन में हुआ। र-, राजा कौन थे उस समय के? राजा था कनिष्क, और उस समय के चेयरमैन थे अश्वघोष। अश्वघोष इसके थे उपाध्यक्ष, डिप्टी चेयरमैन, और वसुमित्र जो थे वो अध्यक्ष थे। वसुमित्र इसके अध्यक्ष थे, वसुमित्र इसके अध्यक्ष थे। और इसके काम में लिख लो हीनयान और महायान का विभाजन, ठीक है। Buddhism divided into two parts, Hinayana और महायान, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, बाकी फिर कभी मुलाकात होगी।